नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Abhyudaya IAS classes में। आज से हम एक नवीन टॉपिक स्टार्ट करेंगे। आज से हम जो हमारे जनरल स्टडीज़ के पेपर के जो प्रमुख रूप से चार पिलर हैं, इकोनॉमी, पॉलिटी, आपके ज्योग्राफी और एक हिस्ट्री, तो इन चारों पिलरों में से एक और मजबूत पिलर ज्योग्राफी स्टार्ट कर रहे हैं। इकोनॉमी अपनी बदस्तूर चली रही है, अब बहुत मुश्किल से एक चौथाई टॉपिक्स अपने इकोनॉमिक्स में बचे हैं। तो अब साथ साथ अपने ज्योग्राफी स्टार्ट कर ली, जो अपना टारगेट है कि कैसे भी करके जनवरी 2021 तक यह चारों पिलर हम हमारी परीक्षा के दृष्टिकोण से कंप्लीट कर लें। देखिए, जैसे हमने इकोनॉमिक्स में हमारी सॉलिड फाउंडेशन बनाने के लिए NCERT को यूज़ में लिया था, इसी तरीके से ज्योग्राफी के लिए भी हमारी मजबूत ठोस नींव बने, उसके लिए भी हम ज्योग्राफी में NCERT का अध्ययन करेंगे। और मेरा पर्सनल मानना तो यह है कि छठी से लेके बारहवीं की NCERT करने के बाद आपको किसी अन्य कोई किताब की आवश्यकता नहीं है। बस आपको आवश्यकता पड़ेगी तो क्या पड़ेगी, मैपिंग के लिए। मैपिंग के लिए आपको एक तो इंडिया की मैपिंग करेंगे हम साथ साथ, और एक वर्ल्ड की मैपिंग भी करेंगे। ये दोनों करेंगे, इंडिया और वर्ल्ड की मैपिंग भी करेंगे। देखिए अब कैसे कोर्स लेके चलेंगे उसके बारे में थोड़ा सा मैं आपको ब्रीफ कर देता हूँ। जो पुराने विद्यार्थी हैं वो तो अच्छे से अभिज्ञ हैं ही, बाकी नए विद्यार्थियों के लिए बता दूं, ज्योग्राफी करेंगे प्री कम मेंस दृष्टिकोण से करेंगे। आपके लिए भारत में कोई भी परीक्षा हो उसमें सब में आपको बेहद लाभ देने वाला है। देखिए, ये मान के चलना, ज्योग्राफी आप ये कर लेते हैं और कुछ बेसिक विद्यार्थी के नियम होते हैं उनको आप अपनाते हैं, तो तय मान के चलना यदि कोई ज्योग्राफी का प्रश्न आपके लिए कठिन है तो सबके लिए कठिन होगा। आपको नहीं आ रहा, आपने तैयारी नहीं करी तो अलग विषय है, नहीं तो सबके लिए वो क्वेश्चन बहुत हार्ड होने वाला है। हम करेंगे प्री कम मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से, और प्री कम मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से मेरा तात्पर्य यूपीएससी के जितने भी पब्लिक सर्विस कमीशन भारत में होने वाले उन सभी में लाभ देने वाला है। कैसे चलेंगे, देखो हम सिक्स से ट्वेल्थ तक की NCERT करेंगे जो हमारे लिए सॉलिड बेस बनाएगा, और इसी बेस में हम पहला स्टेप लेके चलेंगे कि हम आपको एक शेड्यूल दे देंगे पूरे सप्ताह का कि भैया इस सप्ताह में हम छठी और सातवीं की ज्योग्राफी पढ़ेंगे। आपका काम क्या है, आपका काम यह रहेगा कि क्लास में आने से पहले या क्लास देखने से पहले मेरी आपसे यह अपेक्षा है कि वह पाठ आप पढ़ लें। देखो, छठी के पाठ पढ़ने में आपको बहुत मुश्किल से 10 से 15 मिनट, 20 मिनट, 25 मिनट से ज़्यादा नहीं लगने एक पाठ पढ़ने में। तो आपको तो केवल वो एक पार्ट रीड ही तो करना है। उसके बाद क्या करेंगे, क्लास में स्टेप टू में हम उसका डिस्कशन कर लेंगे।
मेरे साथ डिस्कशन कर लेंगे, अन्य हमारे फैकल्टी उनके साथ डिस्कस कर लेंगे, लेकिन ज्योग्राफी पूरा मैं आपके साथ ही लेके चलूँगा। तीसरा स्टेप में आपको क्या करना है, नोट्स बनाने हैं, आप ही को बनाने हैं। कैसे बनाने हैं ये आपको हम बताएंगे, समझाएंगे कि जो आपको पढ़ा रहे हैं उसके नोट्स कैसे बनाए। देखो छठी की किताब के जो नोट्स बनेंगे आठ नौ चैप्टरों के, वह बहुत मुश्किल से सात या आठ ही पन्नों में बन जाएंगे। मतलब कि चार पेजेस आगे पीछे आप करते हैं तो आठ पन्नों में पूरी छठी के आपके नोट्स बन जाएंगे। पूरे ज्योग्राफी के नोट्स की मैं आपसे बात करूं कि छठी से लेके बारहवीं तक के नोट्स की, तो बहुत मुश्किल से सत्तर से अस्सी पन्नों में आपके पूरे नोट्स बन जाएंगे। नोट्स बड़े कंसाइज फॉर्म में बनाएंगे। मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ टॉपिक आएंगे तो उसके लिए कैसे कवर करना वह भी हम देख लेंगे, उसको अलग कहाँ से कुछ टॉपिक्स को लेके चलेंगे, वो साथ साथ करते चलेंगे एक्सरसाइज। क्या करना, नोट्स मेकिंग करनी पड़ेगी। हमारे गांव में हमारे दादाजी बोला करते थे, अरे भैया काम धाम कर लो, ये जो सीधे चम्मच से हलवा खाने की आदत है ना, ये बहुत ख़राब है। तो आपके सीधे चम्मच से हलवा आपके मुंह में डालेंगे तो बड़ी दिक्कत हो जाएगी आपको। आपको नोट्स बनाने हैं, कैसे बनाने हैं बता देंगे, उसके लिए आपके साथ लग के आपका साथ देंगे। चौथा स्टेप में क्या करेंगे, नोट्स बना लिए, क्लास में डिस्कस कर लिए, टॉपिक सारे पढ़ लिए, लेकिन सर मैंने कितना समझा, मैं अपना इवैल्यूएशन कहाँ करूँ, परीक्षा में बैठूंगा उससे पहले तो इवैल्यूएशन कर लूँ। उसके लिए आप क्या करना, जो भी टॉपिक पढ़ेंगे उसके लिए आपको एमसीक्यू प्रोवाइड करा दिए जाएंगे और उसमें सामान्यतः जितने भी यूपीएससी, पब्लिक सर्विस कमीशन या हमारे द्वारा फ्रेम करे गए कुछ अच्छे क्वेश्चन सारे उसमें इनपुट डाल दिए जाएंगे, वह आप ट्राई करना। एमसीक्यू को आ, अपना ऐप है Abhyudaya RPSC का, उस ऐप पर आप अटैम्प्ट करना और अपने इवेल्युएट कर लेना। जिस किसी क्वेश्चन में आपको समस्या आती है तो बता दीजिएगा कमेंट करके या फिर आप फ़ोन करके, हम उस क्वेश्चन को आपके साथ डिस्कस कर लेंगे। ये तो हमारी रणनीति चलेगी कि कैसे ये कोर्स चलेगा। और दोस्तों विश्वास मान के चलना, ये छठी से बारहवीं तक की जो आपकी ज्योग्राफी का कोर्स करेंगे ना, जैसे ही छठी सातवीं आठवीं कंप्लीट हो जाएगी, आप अपने आप को एक अलग ही लेवल पे पाएंगे। आपका आत्मविश्वास इतना बढ़ जाएगा कि मैंने यह जो पढ़ा है ये सारी किताबें एक तरफ, मेरी NCERT की किताब है एक तरफ। चलिए अब मैं आपको थोड़ा सा ये ब्रीफ कर देता हूँ कि आपको नोट्स बनाना कैसे है। नोट्स के लिए थोड़ा सा ध्यान दो। देखो आपको क्या करना है, जैसे अपना ए फोर साइज़ का पेज होता है, स्पाइरल बाइंडिंग की एक रजिस्टर बना लेना, जैसे इकोनॉमिक्स में आप सबने बनाया होगा। मेरे पास दो तीन दिन पहले प्रद्युम्न ने हिस्ट्री के बड़े अच्छे नोट्स बना के भेजे थे, बड़े अच्छे नोट्स बनाए थे। उसने इकोनॉमिक्स के भी नोट्स बनाए थे, बड़े कंसाइज और बड़े अच्छे नोट्स बनाए थे। वो प्रद्युम्न के बनाए हुए नोट्स भी मैं आपसे शेयर कर लूँगा। आपको क्या करना है, एक सेंस ले लेना, फीलिंग ऑफ सेंस के नोट्स कैसे बनेंगे वैसे बनाने का प्रयास करना, मतलब कीवर्ड सारे आ जाने चाहिए।
नोट्स बनाने का तात्पर्य ये नहीं है कि एक और किताब लिख दें आप, किताब नहीं लिख रहे, आप सिनॉप्सिस बना रहे हैं उसके, और यह भी एक कला है, क्योंकि रिवीजन करते हुए पूरी किताब यदि आप नोट्स में बनाते हैं, जैसे छठी का आप पूरी एक बुक बनाएंगे तो आपके सात आठ पन्नों में बन जाएगी, सात आठ पन्नों में सारी चीज़ें समाहित हो जाए। और जब आपका लेवल है पढ़ने का, आपका रिवीजन का लेवल, मैं ये मान के चलता हूँ, आप जो पढ़ा हुआ है उसको उन कीवर्डों के साथ में रिलेट भी करते जाएंगे, जोड़ते जाएंगे सभी चीज़ों को। देखो ये हमारा ए फोर साइज़ का पेपर है, आपको क्या करना है, करीबन 20 से 25% मान लीजिए, एक चौथाई कर लीजिएगा या अपनी सुविधा अनुसार ये स्पेस अपने राइट हैंड साइड का पेज का छोड़ देना, ब्लैंक छोड़ देना, एक लाइन खींच देना ऐसे जैसे मैंने खींची है। यहाँ पर इसका क्या उपयोग रहेगा ये मैं आपको समझाता हूँ। अब जैसे छठी का जो चैप्टर है जो मैं आपके साथ डिस्कस करेंगे आज हम, लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड, ग्लोब, ग्लोब अक्षांश और देशांतर, उसमें आपको बस क्या करना है, ये एक ग्लोब बनाया आधे पन्ने पर, ये बीच में आपने इक्वेटर बनाई, विषुवत रेखा, ये बाकी सारी चीज़ें आप समझ जाओगे। उसके बाद आपने एक्सिस शो किया और यहाँ पर साढ़े तेईस और यहाँ पर साढ़े छियासठ डिग्री के आपने दो अक्षांश बना लिए, सेम आपने नीचे ये कर दिया। अब इसके बीच के ताप कटिबंध को आपको शो करना है तो यहाँ यहीं पर आपको इसी डायग्राम में शो करनी है सारी चीज़, ध्यान रखना। और जीरो डिग्री से ये आपको यहाँ पर एक आप लॉन्गिट्यूड बना के शो करेंगे, ये लॉन्गिट्यूड भी आपको यहीं पर शो करना है। अब इसमें जो कुछ कीवर्ड्स होंगे वो आपको लिखना है कि इनके बीच की दूरी, इनकी प्रॉपर्टीज़ क्या है, कि हम ऊपर जाते हैं ध्रुवों की तरफ, नीचे जाते हैं ध्रुवों की तरफ, तो देशांतर में पूर्वी दे पूर्वी तरफ जाते हैं, पश्चिम तरफ जाते हैं, तो इन देशांतरों में और इन अक्षांश में क्या प्रभाव पड़ता है। केवल एक लाइन में आपको यहाँ पर उसकी प्रॉपर्टीज़ लिखनी है, इसके अलावा और कुछ नहीं लिखना। बाकी सारी मेंशन आपको इस ग्लोब के अंदर ही करनी है। अच्छा, एक चीज़ और लिख सकते हैं आप यहाँ पे, देखो इसमें समय के मापन के लिए भी कुछ बिंदु दे रखे हैं, तो आपको केवल इतना सा लिखना है, 360 डिग्री is equal to 24 घंटे और आपके 15 डिग्री बराबर एक घंटे, एक डिग्री बराबर 4 मिनट। एक छोटा सा बॉक्स आपको ये बनाना है, मतलब आधे पेज में आपका पूरा चैप्टर आ जाएगा, आधे पेज में आपका पूरा चैप्टर आ जाएगा। कुछ प्रॉपर्टीज हैं उनको लिखनी है, ग्लोब में सारी इंफॉर्मेशन आपको ग्लोब में डालनी है। क्यों करनी? देखो आपका स्नातक आप कर चुके हो, आपसे ये हमारी आशा है कि अब आप क्या कर रहे हो, आपने जितना भी पढ़ा है उसको मथ रहे हो, आप मथ के उसमें से घी निकालोगे आप। आपको अब टीचिंग नहीं करनी, समझा? अब टीचिंग तो पहले हो चुकी है, अब मैं तो आपके साथ डिस्कस करूंगा जो आपने पढ़ा है उसको बेसिक लेवल से दोबारा से झुंझोर झुंझोर के आपको याद दिला दूंगा। मतलब हनुमान जी होते हैं ना, उनको ताकत याद दिलाई थी ना कि आप भव सागर पार कर जाओगे एक बार कूद के, ऐसी आप सभी हनुमान जी को ये केवल याद दिलाऊंगा। देखो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो अब पुनः आपके बहुत काम की हैं। क्लियर? चिंता मत करना और आप विश्वास रखना, यह कोर्स करने के बाद आप अपने आप को एक माह बाद ज्योग्राफी टॉपिक में एक अलग ही लेवल पे पाएंगे। चलिए अब कोर्स हमारा सीधे स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करते हैं। छठी का पहला चैप्टर है सामाजिक विज्ञान, पृथ्वी हमारा आवास।
सामाजिक विज्ञान पृथ्वी हमारा आवास, बहुत प्यारा चैप्टर है। देखिए, अक्षांश और देशांतर के जितने भी यूपीएससी और पब्लिक सर्विस कमीशन में प्रश्न आए ना, उसका अधिकांश प्रश्न आप इससे कर लेंगे। देखिए, पॉलिटिकल मैप से रिलेटेड कोई प्रश्न आया तो उसकी तो आपको इसमें से उत्तर प्राप्त नहीं होगा, लेकिन ये तय मान के चलना कि कॉन्सेप्चुअल आपके जितने भी सवाल हैं, इवन हमारे आईएएस की परीक्षा के भी सवाल हैं, वो आपको सारे इससे सॉल्व हो जाएंगे, केवल छठी की इस कक्षा के चैप्टर संख्या दो से। चलो इसको बड़े गंभीरता से करेंगे, इसके छोटी-छोटी बातों को बहुत ही गंभीरता से भी समझेंगे। पृथ्वी हमारा आवास कक्षा छः की भूगोल की पाठ्य पुस्तक है। आशा करता हूँ कि आप सबसे जो कल मैंने कहा था कि पढ़ के आना, तो आपने अवश्य पढ़ा होगा। देखो उसमें क्या है कि अब हम डिस्कस करेंगे तो कई सारे डायमेंशंस आपको क्लियर होते चले जाएंगे। एक बार विषय सूची देख लें जिसके अंतर्गत हम हमें यह ध्यान में आ जाए कि हम पढ़ने के वाले हैं इस चैप्टर में। देखो जो पहला चैप्टर है सौर मंडल में पृथ्वी, यह हम बाद में पढ़ेंगे। अभी हम ये दूसरा ग्लोब, अक्षांश एवं देशांतर व अन्य बाकी के चैप्टर लेते चलेंगे और अंत में हम कौन सा चैप्टर ले लेंगे, सौर मंडल में पृथ्वी ले लेंगे। इस क्रम में ही हम चलेंगे, ऐसे ही मान के चलना। नोट्स कैसे बनाने हैं उसके लिए आप अब ध्यान में आ गया विषय, फिर भी मैं साथ साथ आपको चर्चा करते जाऊंगा कि इस पेज का नोट्स कैसे बनाना है। देखो NCERT की पुस्तक में हमें ये उद्देशिका देखने को मिलती है। अब चलते चलते इस उद्देशिका को भी थोड़ा सा देखते चलें। मैं केवल आपसे दो पॉइंटों पे बात करूंगा। एक तो संख्या लिखी हुई एक और एक ये लिखी हुई है दो। इसका तात्पर्य क्या है कि यहाँ पर कुछ चेंजेस हुए हैं और उसके बारे में इंफॉर्मेशन आपको नीचे दी गई है। तो नीचे क्या इन्फॉर्मेशन दी गई है उसको देख लो। एक पहला इन्होंने नीचे लिखा हुआ है कि संविधान का एक बयालीसवां संशोधन हुआ था। पहला लिखा हुआ है संविधान का बयालीसवां संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर की धारा दो द्वारा तीन जनवरी उन्नीस सौ सतहत्तर को यह चेंज किया गया। और चेंज क्या किया गया इसको भी यहीं पढ़ते चलो। देखो इसमें बता रखा है आपको, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य। देखो ये नवीन जो चेंज होने के बाद लाइन ली गई है, अब चेंज क्या हुआ ये देख लो। पहले था प्रभुत्व संपन्न और लोकतंत्रात्मक गणराज्य, अब इसके बीच में क्या दो वर्ड जोड़ दिए, समाजवाद और पंथ निरपेक्ष। क्या जोड़ दिए, समाजवाद और पंथ निरपेक्ष। देखो एक क्वेश्चन तो आपको यही ध्यान में आना जाना चाहिए। अब ये क्वेश्चन आपका कभी गलत नहीं होना चाहिए कि छठी की पुस्तक में और अन्य सभी NCERT में स्टार्टिंग में उद्देशिका में लिखा रहता है कि संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य करके जो लाइन है, इस लाइन में दो लाइन जोड़ी गई है। कौन सी, दो शब्द जोड़े गए हैं, समाजवाद और पंथ निरपेक्ष, स्पष्ट है। दूसरा, संविधान का ये बयालीसवां संशोधन हुआ था 1976 में, जिसकी धारा थी दो। उसने क्या बोला? राष्ट्र की एकता, क्या राष्ट्र की एकता के स्थान पर क्या प्रतिस्थापित किया? ये संख्या दो, राष्ट्र की एकता में ये और अखंडता और जोड़ दिया। क्या जोड़ दिया? राष्ट्र की एकता और अखंडता और जोड़ दिया। अब हमें, अब हमारे मूल चैप्टर में हम आ जाते हैं। देखो, एक पहला दूसरा चैप्टर से स्टार्ट किया है हमने। दूसरे चैप्टर का शीर्षक है ग्लोब, उसमें एक अक्षांश और देशांतर के बारे में चर्चा करिए। अक्षांश आप सभी जानते हो कि जिसको हम बोलते हैं लैटिट्यूड, और देशांतर होता है लॉन्गिट्यूड। देखो, धैर्य रखना, छोटी-छोटी बातों को अच्छे से समझ लेना भी, बिल्कुल टेंशन मत लेना। जैसे ही हमारी ये छठी की सारी किताब और सातवीं आठवीं की किताब पूरी हो जाएगी, तब आपको स्वतः महसूस हो जाएगा कि ये छोटी-छोटी बातें मेरी परीक्षा के लिए कितनी महत्वपूर्ण थी। अभी मैं आपके साथ प्रश्न भी डिस्कस करूंगा तो काफ़ी चीज़ आपको ध्यान में आ जाएगी। देखो, सबसे पहले इस ग्लोब को ही देख लेते हैं। इस ग्लोब में ये है अक्ष। क्या है ये अक्ष? अक्ष क्या होती है? ये मान के चलो भैया एक एक्सिस होती है, एक काल्पनिक रेखा होती है। क्या काल्पनिक रेखा होती है? अब मैं आपके साथ एक बार पृथ्वी का एक छोटा सा मॉडल डिस्कस कर लेता हूँ। इस प्याज को तुम समझ गए ना, तो अक्षांश और देशांतर की सारी समस्याओं को तुम समझ जाओगे। मेरी जो प्यारी पृथ्वी है, जैसे कि अगर मैं मान के चलूं कि ये एक्सिस जो मैंने एक छत डाल रखी है, इसके साथ साथ पीछे ये काल्पनिक रेखा और है, तो मेरी पृथ्वी कैसी है? थोड़ी सी यहाँ टिल्टेड है। टिल्टेड मतलब साढ़े तेईस डिग्री अपने अक्ष पर झुकी हुई। ये पृथ्वी ऐसी है। अच्छा मुझे बताओ, जब पृथ्वी घूमेगी तो इसी प्रकार से तो घूमेगी अपने अक्ष पर। तो प्यारे दोस्तों, हमारी पृथ्वी भी इसी प्रकार से घूमती है। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब इसमें दूसरी बात, अब अन्य बात और अन्य सारी बातें इसमें समझते चलो। ये जो काली रेखा है, ये पृथ्वी की हम इक्वेटर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? विषुवत रेखा बोलते हैं। देखो, ये एक बिंदु पे चलती है और पुनः उसी बिंदु पर आके पहुंचती है, और ये इसको हम वृहत वृत्त भी बोलते हैं। क्या? वृहत वृत्त भी बोलते हैं। और क्यों बोलते हैं? क्योंकि यदि मैं इस प्याज को काटूं तो काटने के पश्चात यह जो विषुवत रेखा है, ये सबसे बड़ा क्या निकल के आएगा? रेडियस के रूप में सबसे बड़ा एक वृत्त निकल के आएगा। इससे बड़ा कोई वृत्त नहीं निकल के आएगा। ये दो बातें क्लियर है ना? अच्छा, एक बात और मुझे बताते चलो कि इसके नीचे मैं और स्लाइसेस काटते जाऊं, और स्लाइसेस काटते जाऊं, और स्लाइसेस काटते जाऊं, तो ये स्लाइसेस छोटे होते चले जाएंगे ना, छोटे होते चले जाएंगे ना। अंतिम यदि जो स्लाइस होगा वो पॉइंट पे आके रह जाएगा। मतलब कि ये बातें एक बार आप सुनते जाना, बाकी चीज़ें हम देखेंगे ना, सारी चीज़ आपको क्लियर हो जाएगी। इसी प्रकार से यदि मैं ऊपर की तरफ भी ऐसे स्लाइसेस काटते जाऊँ, ऊपर की तरफ भी ऐसे स्लाइसेस काटते जाऊँ, काटते जाऊँ, काटते जाऊँ, तो काटते काटते छोटे छोटे स्लाइसेस निकलेंगे ना। मतलब कि बीच वाला सबसे बड़ा और ऊपर जाते गए तो ये छोटे होते चले गए। देखो इसमें ना, इसको आप बड़े आनंद से लेना, ये एक मिनट की बात हमारे यूपीएससी के सभी प्रश्नों को हल करने वाली है आने वाले समय में। चलो अब हम चलते हैं हमारी किताब पर। प्याज को दिमाग में रखना, चलिए, तो ये हमारी पृथ्वी थी जो हमारे प्याजनुमा थी। ये ऊपर वाली जो स्थिति है यह तो क्या हो गई, उत्तरी ध्रुव, और ये हो गई दक्षिणी ध्रुव। इसको हम बोलते हैं एक्सिस। अब हम किताब के अनुसार चलते हैं, जो हमने समझा उसको अब कंक्लूड कर लेते हैं। ग्लोब झुकी अवस्था में होती है जिसे हम अक्ष कहते हैं। ये जो हमारी थोड़ी सी टिल्टेड थी पृथ्वी, उसको अक्ष, जिस पर वो टिल्टेड थी उसको बोलते हैं अक्ष, और उसी अक्ष पर वो घूर्णन करती है। अगली बात, इसके ऊपर का सिरा जिसको हम उत्तरी ध्रुव और नीचे के सिरों को दक्षिणी ध्रुव बोलते हैं। इस सुई के चारों ओर पृथ्वी की भांति पश्चिम से पूर्व की ओर घुमाया जा सकता है। मतलब कि जो हमारी पृथ्वी रोटेट करती है वो कैसी करती है, वेस्ट टू ईस्ट करती है। पश्चिम से पूर्व की तरफ हमारी पृथ्वी घूर्णन करती है, और किस पे करती है, अपने एक्सिस पे करती है। मतलब मेरे कहने का तात्पर्य क्या है कि यह ऐसे सीधे नहीं घूम रही, हम इसको ऐसे नहीं बताएंगे हमारी पृथ्वी ऐसे घूम रही है, थोड़ा सा टिल्टेड होके घूम रही है। कैसे? थोड़ा सा टिल्टेड होके घूम रही है, और टिल्टेड कितना है, साढ़े तेईस डिग्री टिल्टेड है। स्पष्ट? देखिए ये सब हमारी आ रही है विषुवत वृत्त आ रही है। ये भी जैसे जो बीच में मैंने एक लाइन खींची थी ना, ब्लैक ब्लैक लाइन खींची थी ना चारों तरफ, ये विषुवत वृत्त है। मतलब कि आधा आपने काट दिया प्याज को। ये जो विषुवत वृत्त है ना, ये भी एक काल्पनिक ही वृत्त है, मतलब वास्तविक में ऐसा पृथ्वी पे कोई वृत्त नहीं होता, दोनों काल्पनिक रेखाएं हैं। यह विभिन्न स्थानों की स्थिति बताने के लिए सबसे महत्वपूर्ण संदर्भ बिंदु होता है। विषुवत वृत्त से ध्रुवों तक स्थित सभी समानांतर वृत्तों को अक्षांश रेखाएं कहा जाता है। मतलब कि ये जो बीच का विषुवत वृत्त है, इससे समानांतर हम आप ऊपर चलोगे तो इसी को हम क्या बोलेंगे, अक्षांश बोलेंगे। देखो डेफिनेशन लिखो तो ध्यान रखना, आप अपना कोई कॉन्सेप्ट भी मेंस के पेपर में, किसी भी पेपर में क्लियर लिखना चाहते हो तो ये लाइन अवश्य लिखना, विषुवत वृत्त से ध्रुवों तक स्थित सभी समानांतर वृत्तों को, समानांतर मतलब साथ साथ ही चल रहे हैं, ऐसा नहीं कि एक यहाँ है तो एक उल्टा घूम गया, ये समानांतर वृत्तों को अक्षांश रेखाएं कहते हैं। मतलब अक्षांश ब्रैकेट में समानांतर रेखाएं कहते हैं। आप ये ब्रैकेट में और लिखाएंगे तो और चार चांद लग जाएंगे, एक बटा चार आपको एक्स्ट्रा नंबर मिल जाएगा। और इन अक्षांशों को मापते कैसे हैं? आपने स्लाइस तो काट दी, इनको हम मापते हैं अंशों के माध्यम से। कैसे नापते हैं? अंशों के माध्यम से। मतलब कि ये स्लाइस और इस स्लाइस के बीच में जो डिफरेंस आप बताएंगे वो किसके माध्यम से बताएंगे? अंशों के माध्यम से। अंशों को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? डिग्री बोलते हैं। क्या बोलते हैं? डिग्री बोलते हैं। स्पष्ट है? अच्छा, अब मैं आपसे एक लाइन बोलने जा रहा हूँ, मुझे वो बताना कि स्टेटमेंट सही है या गलत है। क्या स्टेटमेंट सही है या गलत है? अच्छे से देख लेना इस विषुवत वृत्त को, स्टेटमेंट सही है या गलत आपको ये बताना है। स्टेटमेंट है विषुवत वृत्त शून्य अंश अक्षांश को दर्शाती है। क्लियर है?
विषुवत वृत्त से दोनों तरफ, विषुवत वृत्त से दोनों तरफ मतलब ध्रुवों के बीच की दूरी पृथ्वी के चारों ओर के वृत्त का एक चौथाई है। क्या ये स्टेटमेंट ठीक है? पुनः बोलता हूं मैं आपसे, विषुवत वृत्त से दोनों तरफ मतलब विषुवत वृत्त बीच में सर्किल है, इसके दोनों तरफ ऊपर और नीचे की बीच की दूरी पृथ्वी के चारों ओर के वृत्त का एक चौथाई है। क्या ये स्टेटमेंट ठीक है या गलत है? आपका समय हो चुका है खत्म, क्योंकि मैं आशा करता हूं कि इस प्रश्न को आप तो जल्दी देंगे ना, क्योंकि हम छठी किताब पढ़ रहे हैं। देखो अब इसको समझ लो, मैंने आपसे क्या बोला स्टेटमेंट, अब देख लो आप। विषुवत वृत्त से दोनों तरफ ध्रुवों की बीच की दूरी, एक ध्रुव हमारा ये है और नीचे एक ध्रुव और है, कोई सा भी एक समझ लो, क्लियरिटी आ जाएगी। देखो जी, ये हो गया हमारा विषुवत वृत्त। विषुवत वृत्त के, विषुवत वृत्त से दोनों तरफ ये साहब, मैं यहाँ से चला, ये गया मैं ध्रुव की तरफ, और ऐसे ही मैं नीचे भी ध्रुव की तरफ अंदर चले गया। इनकी बीच की दूरी पृथ्वी के चारों ओर के वृत्त का एक चौथाई है। एक चौथाई होगा क्या? कितने बच्चों के सर के ऊपर से गई ये लाइन? देखो मेरे प्यारे दोस्तों, ये गोल है पृथ्वी, ये जो अगर इसका सर्किल होगा विषुवत वृत्त का, समझ रहे हो, विषुवत वृत्त का, इसकी जो भी परिधि होगी या पेरीमीटर होगा, वह वह भी इसी, ये ध्रुव से ध्रुव को जो बिंदु से बिंदु, ध्रुव से ध्रुव को जो रेखा मिला रही है, यह भी इसकी परिधि होगी। आपको मैं आपको और स्पष्ट कर देता हूँ। ये सब हमारी प्यारी पृथ्वी, ये हमारी इक्वेटर। अब मैंने आपसे बोला ये ध्रुवों के ध्रुवों के पास की दूरी, इसको भी ढंग से देखना। ये विषुवत वृत्त हो गया, इस विषुवत वृत्त से मैं चले गया यहाँ पे ध्रुव की तरफ। ये जो भैया आया, एक तरीके से मैं इसको क्या बोलूँ, यहाँ से यहाँ आया और यहाँ से यहाँ इस ध्रुव में गया, तो यह जो बीच का वृत्त है इसका आधा ही हो जाएगा ना, ये आधा हो जाएगा ना। और यदि मैं इस बिंदु से चल के वापस पूरा घूम के यहाँ पर आ जाऊँगा तो ये भी मेरा और ये मेरा जो डाय परिधि पेरीमीटर है, ये दोनों समान हो जाएगी ना लगभग। और मैंने स्टेटमेंट आपसे क्या बोला कि दोनों तरफ ध्रुवों की तरफ चलने पर, विषुवत वृत्त की तरफ दोनों तरफ चलने पर ये एक चौथाई हो जाती है। एक चौथाई हो जाएगी क्या? देखो इस बिंदु से इस बिंदु तक, मतलब कि इक्वेटर से लेके इक्वेटर से लेके ध्रुव तक ये एक चौथाई हो गई, और इस इक्वेटर से लेके दक्षिणी ध्रुव तक एक चौथाई ये हो गई। सेम इसके पीछे भी होगा, मतलब कि यदि मैं इसको बांटूं तो ये चार भागों में बढ़ जाएगी ना रेखा। स्पष्ट? इस स्टेटमेंट को आप एक बार यहाँ पर देख लो। ये सब हमारी क्या है, ये हमारी इक्वेटर है। क्या यहाँ से लेके यहाँ तक हमारी क्या है, इक्वेटर है ये।
समझ गए? ये इक्वेटर घूम के इधर भी तो आ रही है, मतलब इधर से घूम रही है तो पीछे भी आ रही है, समझ गए? अब मैं यहाँ से कुछ घुमाता हूँ, ये लो साहब, ये ध्रुव की तरफ गया और यहाँ से पीछे से ये ध्रुव पे से घूम के यहाँ से नीचे से ऊपर आएगी और वापस यहाँ पर मिल जाएगी। मतलब एक आपका सर्कल ये भी बन गया, एक परिधि ये भी बन गई। तो भैया मुझे बताओ, अगर ये पूरी परिधि आपकी, सपोज करो ये पूरी परिधि आपकी 10 मीटर है, तो ये परिधि भी आपकी लगभग 10 मीटर ही होगी ना, क्योंकि गोल अगर आप गोला गेंद मान के चलते हो तो एक परिधि यूं गोला कर लो चाहे यूं गोला कर लो, कैसे भी करके एक बिंदु से दूसरे बिंदु पे आप घुमा लो, समझ गए? तो उतनी ही आपकी क्या आएगी, परिधि आएगी। अब मुझे बताओ ये कितना है, इस पॉइंट से इस पॉइंट तक ये एक चौथाई होगा या नहीं होगा, ये भी एक चौथाई होगा या नहीं होगा, और इसके पीछे अगर मैं सर्किल की बात करूं तो वो भी एक चौथाई होगा या नहीं होगा, उसके पीछे सर्किल की बात करूं तो मैं एक चौथाई होगा या नहीं होगा। स्टेटमेंट क्या था देखो, अब स्टेटमेंट कहता है विषुवत वृत्त से दोनों तरफ ध्रुवों के बीच की दूरी पृथ्वी के चारों ओर के वृत्त का एक चौथाई। ये बिल्कुल सत्य कथन है। क्या? बिल्कुल सत्य कथन है। ये जो छोटी छोटी बेसिक कॉन्सेप्ट है इनको यहाँ समझ के चलना, ये आगे आपके बहुत बड़ा रोल प्ले करने वाली हैं बड़े बड़े कॉन्सेप्ट्स में। और मैं तो ये मेरा पर्सनल बिलीफ है, अगर ये स्टेटमेंट आ जाता तो आ, 10 में से आ, मैं मान के चलता हूँ कि पाँच या पाँच से अधिक बच्चों का तो ठीक होने की इसकी संभावना सामान्यतः गलत होती। क्या होता है दोस्तों कि इसमें थोड़ा सा आपको एनालिसिस करना पड़ेगा, रीजनिंग लगानी पड़ेगी, और जो एनवायरनमेंट होता है ना एग्ज़ाम का, वहाँ पर एकदम से उन लाइनों को समझ के उत्तर पे आना थोड़ा सा कठिन हो जाता है। एग्ज़ाम के बाद आप देखोगे ना इसको तो तुरंत समझ जाओगे, अच्छा ये स्टेटमेंट ये कहना जा रहा था। लेकिन आपका दिमाग और स्टेटमेंट दोनों में ये फ्रिक्वेंसी सेट हो जानी चाहिए कि अगर एग्ज़ाम में भी इस प्रकार के स्टेटमेंट आ गए तो तुम आसानी से उसका क्या दे सको, उत्तर दे सको। अच्छा स्पष्ट है, आगे देख लो। अगर ये एक बिंदु से दूसरे बिंदु में पूरा एक आ, सर्किल बनता है तो हम क्या बोलते हैं इसको, जीरो डिग्री से चला और 360 डिग्री में वापस आया, तो ये क्या हो गया, 360 डिग्री अंश का हो गया। अच्छा, इस 360 डिग्री का एक चौथाई कितना होगा, 90 डिग्री होगा। स्पष्ट। इस प्रकार 90 डिग्री अंश मतलब 90 अंश उत्तरी अक्षांश उत्तर ध्रुव को दर्शाता है और 90 अंश दक्षिणी अक्षांश को दर्शाता है। मतलब कि यहाँ से आप ऊपर चले तो कितना कहलाएगा, 90 डिग्री, और यहाँ से नीचे आए तो कितना दर्शाएगा ये 90 डिग्री। लेकिन ऊपर वाले को तो बोलेंगे उत्तरी ध्रुव और नीचे वाले को दक्षिणी ध्रुव। अब सवाल ये आता है कि ऊपर वाले को उत्तरी ध्रुव क्यों बोलते हैं और नीचे वाले को दक्षिणी ध्रुव क्यों बोलते हैं? ऐसा क्यों नहीं हुआ कि ऊपर वाले को दक्षिणी ध्रुव बोल दिया और नीचे वाले को उत्तरी ध्रुव बोल दिया? आपको जानकर बड़ा गर्व होगा कि इस शब्द में एक शब्द जुड़ा हुआ है ध्रुव। हमारे यहाँ पर एक ध्रुव तारा है। क्या ध्रुव तारा है? देखो, पृथ्वी के एक निश्चित स्थान पर ध्रुव का जो प्रकाश गिरता है ना, उसे हम क्या बोलते हैं, आपतन कोण बोलते हैं। क्या बोलते हैं मेरे प्यारे दोस्तों? आपतन कोण बनते हैं। जहां पर ये आपतन कोण बनता है ना, उसी को हम क्या बोलते हैं? नॉर्थ पोल बोलते हैं, उसी को हम उत्तरी ध्रुव बोलते हैं। ऐसे ही नहीं हर किसी को, आप ये भी तो कह सकते हो साहब पृथ्वी तो गोल है, यही क्यों माना, यहाँ पर भी तो इस बिंदु को यहाँ मान लेते, यहाँ मान लेते, यहीं पर क्यों माना? यहाँ पर इसलिए माना कि ये जो हमारा उत्तरी ध्रुव है, मतलब ध्रुव तारा है, इसका जो प्रकाश जिस बिंदु पर गिरता है और उसको हम क्या कहते हैं? ध्रुव बोलते हैं। क्या? उत्तरी ध्रुव बोलते हैं। क्या बोलते हैं? उत्तरी ध्रुव। पुनः बोल रहा हूँ, पृथ्वी के पृथ्वी के एक निश्चित स्थान पर ध्रुव का ये प्रकाश गिरता है और जिससे आपतन कोण बनाता है और उसे उत्तरी ध्रुव मतलब कि नॉर्थ पोल कहते हैं। और जहां से लाइट आकर गिरी वहां से यदि आप सीधी नीचे लेके आ जाएं, यहाँ से ये लाइट को आप सीधी नीचे लेके आ गए, ये नीचे लेके आ गए, सीधी नीचे लेके आके निकाल दिया आपने, सीधी स्ट्रेट जहाँ पर ऊपर गिरी वहाँ से सीधी स्ट्रेट निकाल दिया आपने, तो नीचे वाला क्या कहलाता है आपका? साउथ पोल, मतलब कि दक्षिणी ध्रुव। इसको क्या बोलेंगे? दक्षिणी ध्रुव। और ऊपर वाले को क्या बोलेंगे? उत्तरी ध्रुव। और क्यों बोलेंगे? अब आपको विषय ध्यान में आ गया, क्योंकि ध्रुव तारा का प्रकाश जिस स्थान पर आकर गिरता है, मतलब जहां पर आपतन कोण बनाता है, उस बिंदु को हम क्या बोलते हैं? नॉर्थ पोल बोलते हैं। और सीधी रेखा अगर हम नीचे तक उसमें से लेके चले जाएं, बिल्कुल स्ट्रेट काटते हुए नीचे अगर निकाल दें, तो वह जो बिंदु जहां से वो प्रकाश निकलेगा उसको बोलेंगे दक्षिणी ध्रुव। जैसे हमने वो प्याज में आपने एक्सिस देखा था ना, तो वो एक्सिस वो मान के चले आप, वह ध्रुव तारे का प्रकाश ही है जो आपके उत्तरी ध्रुव से होता हुआ दक्षिणी ध्रुव में आके निकल गया। यहाँ तक क्लियर है? अब क्यों उत्तरी ध्रुव बोलते हैं, क्यों दक्षिणी ध्रुव बोलते हैं, अब ये समस्या आपके नहीं होनी चाहिए। और एक क्वेश्चन बड़ा आता है इससे रिगार्डिंग कि साहब ये अक्षांश अधिकतम होता कितना है, ये भी कई विद्यार्थी गलत कर देते हैं। अरे भैया अक्षांश के अधिकतम अभी मैंने आपको बताया कितना हो सकता है, ये यहाँ से चला और यहाँ पे पहुंचा, ये 90 डिग्री हो सकता है। कितना हो सकता है? 90 डिग्री हो सकता है। अभी आपने एक स्टेटमेंट मेरे साथ पढ़ा था कि विषुवत वृत्त से दोनों तरफ ध्रुवों के बीच की दूरी पृथ्वी के चारों ओर के वृत्त का एक चौथाई है, तो इसका माप कितना होगा? 360 डिग्री अंश का एक चौथाई। एक चौथाई में बांटा, एक चौथाई में बांटा, एक चौथाई में बांटा, इधर भी एक चौथाई में बांटा, मतलब कि 360 डिग्री को हमने चार भागों में बांट दिया, तो अक्षांश अधिकतम कितना हो सकता है? 90 डिग्री हो सकता है, इससे ज़्यादा हो ही नहीं सकता। क्यों नहीं हो सकता? जैसे वो प्याज था, आपने एक स्लाइस काटी, दूसरी स्लाइस काटी, तीसरी स्लाइस काटी, काटते काटते आप ऊपर कहाँ पहुँच गए? नॉर्थ पोल में ऊपर पहुंच गए। तो यहाँ से लेके यहाँ तक कितना होगा? 90 डिग्री होगा। यहाँ से यहाँ तक आप कितना होगा? 90 होगा। यहाँ से यहाँ तक कितना होगा? 90 डिग्री होगा। इसके अलावा तो कुछ हो ही नहीं सकता ना। तो आगे से गलती मत करना कि अक्षांश के अधिकतम कितना होता है? 90 डिग्री के हो सकते हैं, इससे अधिकतम नहीं हो सकता।
देखो इस बिटिया ने कितनी प्यारी बात बोली है। जैसे पृथ्वी है ये, इस पृथ्वी पे मैं यहाँ खड़ा हूँ और आपको अक्षांश मालूम करना है कि मेरा अक्षांश कितना है। यहाँ पर क्या है, हमारा ध्रुव तारा है। क्या है, ध्रुव तारा है। अब यह जो कोण बन रहा होगा ना, मतलब ये आपका विषुवत रेखा हो गई जीरो डिग्री पर, यहाँ पर ये जो कोण बना रहा है ना ध्रुव तारे का प्रकाश या ध्रुव तारे से, इसी कोण को आप क्या बोलेंगे, अक्षांश बोलेंगे। क्या बोलेंगे, इसी डिग्री को, इसी अंश को आप अक्षांश बोलेंगे। इसको डिग्री से बताते हैं। सपोज करो ये आ रहा है 45 डिग्री, तो आप कितने डिग्री अक्षांश पर हो, 45 डिग्री अक्षांश पर बैठे हो। कहाँ बैठे हो, 45 डिग्री अक्षांश पर बैठे हो। ठीक है, इसमें एक इंपॉर्टेंट बात और देख लो, जैसे ये ध्रुव तारा है, ठीक है, अब ये साढ़े तेईस डिग्री कैसे माना, इस बिंदु से ये ये साढ़े तेईस डिग्री पर है, और दूसरी दिशा में भी क्या होगा, ये साढ़े तेईस डिग्री होगा। मतलब कि यहाँ से नापो और यहाँ से नापो, ये कितना आएगा आपका, साढ़े तेईस डिग्री आएगा। यहाँ से मैं चला और यहाँ पर पहुँचा तो ये कितना हुआ, साढ़े छियासठ डिग्री, और ये भी कितना हुआ, साढ़े छियासठ डिग्री। दोनों तरफ समान ही आएंगे ये, क्योंकि हमने गेंद को आधा आधा हिस्से में बांटा है ना, और इसीलिए ये कितना है, 90 डिग्री पर है, तो अधिकतम कितना हो सकता है, 90 डिग्री पर हो सकता है। सेम दक्षिणी ध्रुव की बात करो, क्योंकि हमने इसको 0 डिग्री को दो भागों में, समान दो भागों में बांटा है, तो ये नीचे वाला हिस्सा हो गया और ये ऊपर वाला हिस्सा हो गया। ऊपर वाले हिस्से को हम क्या बोलते हैं, उत्तरी गोलार्ध। क्या बोलते हैं, उत्तरी गोलार्ध। और नीचे वाले हिस्से को क्या बोलते हैं, दक्षिणी गोलार्ध। ऊपर का हिस्सा मतलब आधा गोला, गोला का अर्ध, आधा गोला ऊपर का उत्तरी गोलार्ध, नीचे का आधा गोला दक्षिणी गोलार्ध। आपकी परीक्षा में यदि प्रश्न आ जाए कि एक जगह है महाराष्ट्र में चंद्रपुर और एक ब्राज़ील में दक्षिण अमेरिका में जगह है बेलो हॉरिजॉन्टा, कौन सा बेलो हॉरिजॉन्टा, क्या ये दोनों समान अक्षांश पर स्थित हैं या ये 20 डिग्री अक्षांश पर स्थित हैं? अब ये प्रश्न आ जाएगा तो आप बोलेंगे क्या वेग सा प्रश्न दिया है, लेकिन छठी की पुस्तक में इन्होंने ये उदाहरण दे रखा है। क्या उदाहरण दे रखा है कि बेलो हॉरिजॉन्टा और चंद्रपुर जो है समान अक्षांश पर स्थित नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि जो चंद्रपुर है वह कहाँ पर स्थित है? चंद्रपुर 20 डिग्री उत्तरी अक्षांश पर है और बेलो हॉरिजॉन्टा 20 डिग्री दक्षिणी अक्षांश पर है। अच्छा, इसमें एक बात और आपको ध्यान में आ सकती है कि हमारा भारत तो उत्तरी गोलार्ध में है और ब्राज़ील कहाँ पर है? दक्षिणी गोलार्ध में। तो स्टेटमेंट वैसे भी आप सामान्य लॉजिक से भी गलत कर सकते हो। अगला इसमें बिंदु बड़ा अच्छा सा दे रखा है। अगला बिंदु देखिए, महत्वपूर्ण अक्षांश समानांतर रेखाएं। महत्वपूर्ण अक्षांश रेखाएं देख लेते हैं हमारे पृथ्वी पे जो मानी जाती है। वैसे तो जीरो डिग्री से तुम चलोगे, 90 डिग्री से चलोगे, सारी अक्षांश है, लेकिन हम किन की बात कर रहे हैं? महत्वपूर्ण अक्षांश की बात कर रहे हैं। देख लो, पहले इनकी, पहले ये देख लें कि इन्होंने बोला क्या है। विषुवत वृत्त जीरो डिग्री, उत्तर ध्रुव 90 डिग्री उत्तर, दक्षिण ध्रुव 90 डिग्री दक्षिण के अतिरिक्त चार महत्वपूर्ण अक्षांश समांतर रेखाएं और भी है। मतलब कि एक, दो, तीन, तीन प्लस चार मतलब कि सात। अगर मैं आपसे पूछूं कि आप पृथ्वी पर महत्वपूर्ण अक्षांश रेखाएं कितनी हैं तो आप क्या जवाब देंगे? ऑप्शन आ जाए आपके पास सात, आठ, नौ, दस, तो आप कितनी बताएंगे? सात बताएंगे। कितनी बताएंगे मेरे प्यारे दोस्तों? सात बताएंगे। देख लो, इन अक्षांश रेखाओं को भी फील कर लेना, आने वाले समय में यह आपको बहुत मदद करने वाली है। जितने भी फिजिकल ज्योग्राफी के कॉन्सेप्ट समझोगे ना, ये लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड तुम्हारी जीवन में ही सबसे ज़्यादा लाभ देंगे और कोई लाभ नहीं देने वाला। पहली जीरो डिग्री जिसको हमने बोला विषुवत वृत्त। दूसरी अभी हम बात कर लेते हैं उत्तरी गोलार्ध की। ये हो गई उत्तरी गोलार्ध में कर्क रेखा। क्या? कर्क रेखा साढ़े तेईस डिग्री उत्तर में। इसके ऊपर हम आ गए तो क्या हो जाती है भैया? उत्तरी ध्रुव वृत्त बोलते हैं इसको, जो है साढ़े छियासठ डिग्री पर। समझ गए? यहाँ तक क्लियर है। रेखाओं की बात कर ली हमने, कर्क रेखा और विषुवत वृत्त पर जो रेखा है उसको विषुवत रेखा भी बोलते हैं, और ये उत्तरी ध्रुव वृत्त है, इसको उत्तरी ध्रुव रेखा भी आप कह सकते हो। अच्छा, अगली चीज रेखा देख लो। अगर हम दक्षिणी गोलार्ध में आ जाते हैं तो वहां पर हमें रेखा देखने को मिलती है मकर रेखा। क्या? मकर रेखा। अब देखो, कर्क रेखा और मकर रेखा में कभी कंफ्यूज मत होना। कैसे कंफ्यूज मत होना? देखो, मकर जो होता है ना वो पानी के अंदर चलता है। मतलब आप यदि ऊपर खड़े हो किनारे पर तो पानी में अंदर मकर चल रहा है ना, क्रोकोडाइल। अब जो मकर नीचे चल रहा है तो ये मान के चलो कि हमारा सर तो है कश्मीर और हमारे जो पाद हैं वो कहाँ पर हैं भैया? साउथ में। तो मकर रेखा हमेशा कहाँ आएगी? आपके दक्षिणी गोलार्ध में आएगी। देखिए, हमने यहाँ आर एस में प्री से पहले जब मॉक टेस्ट लिए थे उसमें कई बार ये बड़े एक स्टेटमेंट दिया था कि मकर रेखा और कर्क रेखा, कर्क रेखा को तो हमने बता दिया दक्षिणी गोलार्ध पे और मकर रेखा को बता दिया उत्तरी गोलार्ध में। बच्चे इसमें भी कंफ्यूज हो जाते हैं। तो कर्क रेखा उत्तरी गोलार्ध में, मकर रेखा दक्षिणी गोलार्ध में। अच्छा, कितने कितने डिग्री पर है? साढ़े तेईस डिग्री पर आपकी कर्क रेखा और साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण में आपके मकर रेखा। उसके ऊपर चलेंगे साढ़े छियासठ डिग्री उत्तर में आपके उत्तरी ध्रुव वृत्त या उत्तरी ध्रुव रेखा बोलेंगे, और दक्षिण ध्रुव वृत्त अगर दक्षिण में है तो दक्षिण ध्रुव वृत्त साढ़े छियासठ डिग्री में बोलेंगे सेम। और दक्षिणी ध्रुव और उत्तरी ध्रुव हमारा यही हो गया। अब देख लो भैया, सात हो गए क्या? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। कितनी आपको महत्वपूर्ण रेखाएं मिल गई अक्षांश और अक्षांश की? सात रेखाएं मिल गई। देखो, इसमें ज़्यादा समय नहीं लगना, आधा पौन घंटा लगना है और बेसिक कुछ चीज़ों को हम क्लियर कर लेंगे। घूमते फिरते छोटे मोटे समय में हम आधा घंटा यूँ निकाल लेते हैं, लेकिन इन बेसिक्स को यहाँ पर क्लियर करते चलो।
एक बात का और ध्यान रखना, अगर एग्जाम में तुम्हारे यहाँ पे विषुवत वृत्त आ जाए, क्या विषुवत वृत्त आ जाए या विषुवत रेखा आ जाए, तो दोनों को समान ही मान के चलना, ज़्यादा इनमें चक्कर में मत पड़ना। ब्योमकेश बख्शी बनने की जरूरत नहीं कि सर विषुवत वृत्त बोल दिया हो तो वृत्त होता है, विषुवत रेखा है साढ़े छियासठ डिग्री, मैं तो उस स्टेटमेंट को इसलिए गलत कराया क्योंकि वो तो विषुवत वृत्त होना चाहिए था, रेखा कैसे हो जाएगी, उसको रेखा ही मान लो आप, है ना। विषुवत वृत्त आ जाए या विषुवत रेखा आ जाए, आप यही मान के चलना। अगला देख लो, एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट एक और आ गया। यह टॉर्च है, मुझे बताओ टॉर्च की जो प्रकाश आ रहा है, यह जो गोला बन रहा है, इसमें प्रकाश की टोटल पूरी इंटेंसिटी जा रही है ना। देखो लेज़र लाइट है ना, वो क्यों इतनी घातक होती है, क्योंकि वो संपूर्ण अपनी ऊर्जा एक बिंदु पर केंद्रित कर देती है, जिससे क्या होता है कि वो जला देती है या उसको फाड़ के निकल जाती है। अच्छा, ये प्रकाश क्या है, इतने एरिया में फैल रहा है, कितने एरिया में फैल रहा है, इंटेंसिटी कम हो रही है, मतलब प्रकाश की जो ऊर्जा मिल रही है इतने एरिया में मिल रही है। अच्छा मुझे बताओ, यदि ये सर्कल ऐसा बड़ा हो जाए, मतलब आप ये देखो ये सर्कल का डायमीटर बड़ा हो गया, तो क्या होगा, प्रकाश की ऊर्जा फैल गई, प्रकाश की ऊर्जा फैल गई। देखो अब आपने स्कूल के समय में आपने एक प्रयोग अवश्य किया होगा, देखो ये प्रयोग आपने किया होगा, एक लेंस आता है ना कॉन कॉन कॉन्वेक्स लेंस, इसको बोलते हैं कॉन्वेक्स, कॉन्वेक्स शेप होती है इसकी, उभरा हुआ होता है ये। अच्छा, इस कॉन्वेक्स लेंस में आपने एक प्रयोग किया होगा, जब सूर्य की रोशनी आती है और ये सूर्य की रोशनी को एक बिंदु पर इकट्ठा करके डाल देता है, उससे क्या होता है, कागज़ जल जाया करता था। देखो हमने पढ़ाई तो स्कूल में करी नहीं, लेकिन ऐसे प्रयोग जब टीचर बताते थे तो वो ज़रूर हम करते थे घर पे आके, बाकी काम करें या ना करें, क्योंकि इसमें हमें बड़ा उत्साह मिलता था। अब जैसे ये सूर्य की रोशनी आई, अगर ये कागज़ पीस ऑफ पेपर है तो क्या होगा, ये सारी एक रेज को इकट्ठी करके यहाँ पर डाल देगा, उससे क्या होगा, पूरी बिंदु पर वो ऊर्जा आ जाएगी और उससे कागज़ आपका बर्न हो जाता है, जल जाता है। समझ गए। इसी प्रकार से यदि ये जो आ, रेज आ रही है सन की, ये फैल जाए तो, मतलब कि कॉन्वेक्स की जगह कॉन्केव हो जाए तो ये क्या कर देगा, फैला देगा, फैला देगा कागज़ पे, वह ऊर्जा एक बिंदु पर कंसंट्रेट नहीं होगी और चलेगा नहीं। सेम कॉन्सेप्ट हमारे यहाँ भी लागू होता है। देखो ये जो सूर्य की रोशनी है, कहाँ गर्मी पड़ती है, क्यों सर्दी पड़ती है, इसका भी एक बड़ा सीधा सा रीज़न है। यह जो प्रकाश की आप देख रहे हो, ऊर्जा देख रहे हैं, यह इस डायमीटर में पड़ रही है और सेम ही प्रकाश की ऊर्जा, देखो प्रकाश की ऊर्जा वो सेम ही है, जितनी इंटेंसिटी में यहाँ आ रही है उतनी इंटेंसिटी में यहाँ आ रही है, लेकिन यहाँ हमने देखा कि देखो इसका डायमीटर बड़ा हो गया, मतलब प्रकाश की ऊर्जा फैल गई और काफ़ी जगह डाइवर्ट हो गई। तो क्या होगा, यहाँ पर इस बिंदु पर कम प्रकाश लगेगा, यहाँ पर कोई बैठा है तो उस व्यक्ति को कम प्रकाश लगेगा, यहाँ पर कोई बैठा है तो उसको कम प्रकाश लगेगा, मनिस्बत यहाँ पर कोई व्यक्ति बैठा है तो उसको ज़्यादा प्रकाश लगेगा। क्यों? क्योंकि इस पूरे इस डायमीटर वाले सर्किल में प्रकाश की ऊर्जा अधिक आ रही है उनके पास। सेम कॉन्सेप्ट हमारे प्यारी पृथ्वी पर भी इम्प्लीमेंट होता है, कैसे देख लो। और इसी के माध्यम से हम क्या बोलते हैं, पृथ्वी के कटिबंध तय करते हैं। ताप कटिबंध, क्या ताप कटिबंध मतलब कहाँ कहाँ पर कितना टेम्परेचर है, उसके हिसाब से हमने ताप कटिबंध तय कर रखे हैं।
तो पृथ्वी के ताप कटिबंध भी क्या हो गए? पृथ्वी के ताप कटिबंध होते हैं अपने कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच सभी अक्षांशों पर सूर्य वर्ष में एक बार दोपहर में सिर के ठीक ऊपर होता है, इसीलिए इस क्षेत्र को सबसे अधिक ऊष्मा प्राप्त होती है और तथा इसे हम क्या बोलते हैं? उष्ण कटिबंध, मतलब कि टेम्परेट जोन, इसको अंग्रेजी में बोलते हैं टेम्परेट जोन्स। अच्छा, आप समझो कि यहाँ पर हमें क्यों सूर्य आ, सर पर हमारे सीधे पहुँच जाता है। देखो देखो इस डायग्राम के माध्यम से समझो, ये सब हमारे सूर्य भगवान है ना, दूर है ना इसलिए छोटे बना रखे हैं, है ना, वैसे तो बड़े हैं। अच्छा, अब इनकी जो सूर्य की किरणें आती हैं वह मैंने आपसे क्या बोला कि ये किन के बीच में घूमती रहती हैं? कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच में। मतलब कि सूर्य हमारे ये गए ऊपर, यहाँ पहुँचे, फिर वापस से नीचे आए, यहाँ पहुँचे, पुनः नीचे आए, साढ़े तेईस डिग्री पे वापस आए और ये पुनः यहाँ पर आ गए। और हमने बोला है कि सूर्य भगवान ने हमारे पृथ्वी पर तेईस साढ़े तेईस डिग्री से साढ़े तेईस डिग्री के बीच में पूरा एक चक्कर लगा लिया। अब देखो मेरी बात समझो, क्यों हम प्रमुख रूप से इन साढ़े तेईस डिग्री साढ़े छियासठ डिग्री को अक्षांश रेखाएं मानते हैं। उसके पीछे सबसे बड़ा कारण मेरा यही है कि साढ़े तेईस डिग्री तक एक रेंज तक हमारे सूर्य जाते हैं और साढ़े तेईस डिग्री तक ही सूर्य भगवान दक्षिणी ध्रुव की तरफ जाते हैं। इसीलिए हमने ये साढ़े तेईस डिग्री और साढ़े तेईस डिग्री को महत्वपूर्ण अक्षांश के रूप में लिया है। हमने तीस डिग्री, साढ़े तीस डिग्री, बत्तीस डिग्री, पैंतीस डिग्री को क्यों नहीं लिया? कारण क्लियर है। अब इसमें देखो, जैसे सूर्य भगवान हमारे साथ जीरो डिग्री पर है, कहाँ है? जीरो डिग्री पर है। तो इनकी जो सर्वाधिक जो टॉर्च की प्रकाश आएगी ना, वो आती है यहाँ पर। कहाँ पर आ रही है? साढ़े तेईस डिग्री से साढ़े तेईस डिग्री पर। क्यों आ रही है? क्योंकि आपने देखा कि सूर्य भगवान जब यहाँ से ऊपर चलेंगे तो ऊपर उत्तरी ध्रुव में साढ़े तेईस डिग्री पर आके रुक जाएंगे, फिर फिर वापस नीचे की तरफ जाएंगे। नीचे की तरफ जाएंगे, कहाँ तक जाएंगे? मकर रेखा, मतलब कि दक्षिणी ध्रुव के साढ़े तेईस डिग्री तक चलेंगे। और यहाँ से ऊपर जाएंगे और यहाँ से नीचे आएंगे। तो मुझे एक बात बताओ, अगर आप यहाँ पर हो, इस अक्षांश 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 पर हो, किसी भी अक्षांश पर बैठे हो तो एक बार तो दिन में आपके सर के ऊपर सूरज जी आएंगे नहीं आएंगे? आएंगे ना। स्टेटमेंट को ध्यान से सुनो। इन्होंने बोला कर्क रेखा से मकर रेखा के बीच के अक्षांश में दिन में एक बार सूरज जी आपके सर पर विराजमान होते हैं, होते हैं। ये स्टेटमेंट आ जाएगा तो अब गलत करके तो नहीं आओगे ना। क्यों होते हैं? क्योंकि भैया हमारे सूरज जी साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी ध्रुव में रहने वाली कर्क रेखा और साढ़े तेईस डिग्री मकर रेखा जो दक्षिणी ध्रुव में है, वहां पर ही क्या करते हैं? चक्कर लगाते हैं। समझ गए? अब देखो, फिर यहाँ पर रहने वाले व्यक्ति के साथ क्या होगा? यहाँ पर रहने वाले व्यक्ति के पास सीधा सूरज जी उनके सर पर नहीं आएगा, लेकिन तिरछी आपको सूरज जी की किरणें प्राप्त होंगी। इसी प्रकार से यहाँ पर कोई व्यक्ति इस अक्षांश पर बैठा हुआ है तो आपको सूरज जी की किरणें तो मिलेंगी, लेकिन तिरछी किरणें मिलेंगी। अब देखो, अब आपको एक बड़ा ज़बरदस्त कॉन्सेप्ट ध्यान में आ गया। ये जो टेम्परेट जोन्स बनाए हैं, ताप कटिबंध बनाए हैं, क्यों बनाए गए हैं, इनके नाम आपने हिंदी में समझ लिए तो कभी भूलने की गुंजाइश ही नहीं है। देखो यहाँ पर हमारे साढ़े तेईस डिग्री से लेकर साढ़े तेईस डिग्री तक हमें खूब ऊष्मा प्राप्त होती है, तो इसीलिए हम इसको क्या बोलते हैं, उष्ण कटिबंध बोलते हैं। क्या बोलते हैं मेरे प्यारे दोस्तों? उष्ण कटिबंध बोलते हैं। अच्छा, साढ़े तेईस डिग्री से लेके साढ़े छियासठ डिग्री में हमें बनिस्पत उष्ण कटिबंध से कम ऊष्मा प्राप्त होती है सूर्य की। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हमें इनकी सूरज जी की तिरछी किरणें प्राप्त होती हैं। जो टॉर्च आपने देखा था ना, यह साढ़े तेईस डिग्री से लेके साढ़े छियासठ डिग्री तक हमें इस प्रकार से तिरछी ऊष्मा सूरज जी की प्राप्त होती है। क्यों? क्योंकि किरणें तिरछी हो जाती हैं। समझ गए? तो इसलिए हमने इसको क्या बोला, उत्तरी शीतोष्ण। यदि उत्तरी गोलार्ध में तो उत्तरी शीतोष्ण, शीत प्लस उष्ण, मतलब यहाँ पर ठंड भी पड़ती है तो गर्मी भी पड़ रही है। अच्छा, इसके ऊपर आप चले जाओ, फिर साढ़े छियासठ डिग्री से लेकर नब्बे डिग्री पर हम चले गए तो हमें यहाँ क्या देखने को मिलता है? यहाँ हमें यह देखने को मिलता है कि सूरज जी की किरणें तो बहुत तिरछी हो गई और यहाँ तक तो पहुँच भी नहीं पाती। जब सूरज जी यहाँ पर हो, जीरो डिग्री पर हो, तो यहाँ पर तो भैया सूरज जी की रोशनी नहीं पहुँचती। तो यहाँ पर आप देखते हैं कि कितने दिन तक, कई दिन तक आपको सूरज जी के दर्शन ही नहीं होते, अंधेरा ही रहता है। यहाँ पर रहने वाले लोगों की जो बायोलॉजिकल क्लॉक है वो डिफरेंट तरीके से चलती है। क्यों चलती है वो आगे भी आप समझते चलना। देखो कितने गहन और गूढ़ कॉन्सेप्ट आप तुरंत यहाँ पर समझते जा रहे हो। और इसीलिए यहाँ पर क्या होता है, शीत होती है, यहाँ पर उष्ण वातावरण आपको देखने को नहीं मिलता। तो इस कटिबंध को हमने क्या बोल दिया, उत्तरी शीत कटिबंध बोल दिया। तो भैया कटिबंध की यदि मैं बात करूं, टेम्परेट जोन्स की मैं आपसे बात करूं, तो कितने टेम्परेट जोन्स हो गए उत्तरी ध्रुव में? एक तो हो गया आपका उष्ण कटिबंध, दूसरा हो गया आपका उत्तरी शीतोष्ण कटिबंध, और तीसरा हो गया उत्तरी शीत कटिबंध। अब आ जाओ आप दक्षिणी ध्रुव में। देखो ये तो सेम ही है, उष्ण कटिबंध तो यहाँ पर भी यही है, मतलब कि एक ये वही रहेगा। अच्छा, तीन के बाद में आगे चला तो दक्षिण में ये चौथा और पांचवा हो गया आपका ये। तो मूल रूप से कितने कटिबंध हमें देखने को मिलते हैं? हमें देखने को मिलते हैं पांच कटिबंध प्रमुख रूप से हमें देखने को मिलते हैं, पांच कटिबंध हमें देखने को मिलते हैं। अच्छा, ये थोड़ा सा मैं आपको और क्लियर कर देता हूँ। वैसे तो ये आगे कक्षा में बताने का है, लेकिन हाथों हाथ आपको यहाँ बताते चलता हूँ। जैसे ये हमारे सूर्य भगवान है, ये सूर्य भगवान की पृथ्वी पर ये आई सीधे किरणें आई, सपोज करो ये किरणें आपके 10 सेंटीमीटर एरिया में पड़ रही है, इसी समय पर यह किरणें यहाँ पर तिरछी जो होंगी वह कितने एरिया में पड़ेगी, वह पड़ रही है 20 सेंटीमीटर में। अब मुझे बताओ कि यहाँ पर आपको तापमान कम मिलेगा ज़्यादा मिलेगा? हमें यहाँ पर टेम्परेचर कम मिलेगा, बनिस्बत यहाँ पर टेम्परेचर ज़्यादा मिलेगा। क्यों? क्योंकि सूर्य भगवान की सीधी किरणें कितने एरिया में पड़ रही है, 10 सेंटीमीटर में, और इतनी ही ऊर्जा, इतनी ही ऊष्मा हमें 20 सेंटीमीटर में अगर वितरित हो जाएगी तो टेम्परेचर कम हो जाएगा। इसका मतलब ध्यान करने वाली बात यह है कि सूरज की किरणों का तिरछापन, तिरछापन प्लस धरातल पर सूर्य की अवधि, धरातल पर सूर्य की अवधि द्वारा यह ताप निर्धारित होता है कि पृथ्वी पर कहां पर कितना ताप होगा। समझ गए? अगर मैं आपसे कहूं कि ऊष्मा और ताप को प्रभावित करने वाले दो कारण कौन-कौन से हैं पृथ्वी पर? एक किरणों का तिरछापन और दूसरा सूर्य की अवधि। बहुत बड़ा और इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट मजाक मजाक में ही हमने प्राप्त कर लिया है। आगे चलते हैं, अब NCERT में भी देख लेते हैं इन्होंने किस लाइन को यूज में लिया है। इन्होंने कहा कर्क रेखा और मकर रेखा के बाद किसी भी अक्षांश पर दोपहर का सूर्य कभी भी सिर के ऊपर नहीं होता है। ध्रुव की तरफ सूर्य की किरणें तिरछी होती हैं। इस प्रकार उत्तरी गोलार्ध में कर्क रेखा एवं उत्तर ध्रुव वृत्त तथा दक्षिणी गोलार्ध में मकर रेखा एवं दक्षिणी ध्रुव वृत्त के बीच वाले क्षेत्र का तापमान मध्यम रहता है, इसलिए इन्हें शीतोष्ण कटिबंध कहते हैं। और उत्तरी गोलार्ध में उत्तर ध्रुव वृत्त से लेके उत्तरी ध्रुव तथा दक्षिणी गोलार्ध में दक्षिणी ध्रुव वृत्त से लेके दक्षिणी ध्रुव के बीच के क्षेत्र में बहुत ठंड होती है, इसी कारण से इसको शीत कटिबंध कहते हैं। अब नाम से कंफ्यूज होने की आवश्यकता नहीं है। शीत कटिबंध जहां पर बिल्कुल खूब सर्दी पड़ती है वो शीत कटिबंध। शीतोष्ण कटिबंध कौन सा हो गया? शीत प्लस उष्ण, जहां पर गर्मी और सर्दी दोनों का आपको आभास होता है। और उष्ण कटिबंध जहां पे खूब गर्मी पड़ती है वह कौन सा होता है? उष्ण कटिबंध होता है। स्पष्ट। अब आ जाओ अगले इसके इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट पे, जिसको हम बोलते हैं देशांतर। तो ये भी बड़ा प्यारा कॉन्सेप्ट है देशांतर। देशांतर वाला कॉन्सेप्ट क्लियर होने के बाद मैं आपसे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करूंगा और आपको आभास होगा कि इन मूल कॉन्सेप्ट से मेरे यूपीएससी और आईएएस के प्रश्न भी ठीक हो जाते यदि उस समय मैं दे रहा होता, और अभी भी ऐसे प्रश्नों के आने की संभावना पूरी की पूरी है। देखो, देशांतर को समझने से पहले मुझे एक चीज़ बताओ। ये है साहब हमारी प्यारी पृथ्वी, मान लेना ना। अब इस पृथ्वी में विकास जी यहाँ पर बैठे हुए हैं, कहाँ? यहाँ पर बैठे हुए हैं। और ये मैंने चलो इक्वेटर बना लिया, अक्षांश तो आप समझ ही गए, तो जीरो डिग्री अक्षांश बना ली। अगर आपको किसी को बताना है कि आपको अमेरिका ने पूछा विकास जी की स्थिति बताओ कहाँ पर बैठे हुए हैं, वो हमें चाहिए, हमें उनको उठा के लेके आना है, तो यहाँ आपके जो स्पाई होंगे वो कैसे बताएंगे कि साहब विकास जी इस बिंदु पर बैठे हैं?
कैसे बताएंगे? वो यही तो बोल सकते हैं कि देखो साहब जीरो डिग्री से ऊपर गए तो यहाँ पर एक दस डिग्री अक्षांश आती है, तो विकास जी कहाँ बैठे हैं? इस दस डिग्री अक्षांश पर बैठे हुए हैं। कितने बैठे हुए हैं? दस डिग्री अक्षांश पर बैठे हुए हैं। तो उन्होंने कि भाई दस डिग्री अक्षांश पर तो बैठे हुए हैं, लेकिन ये तो बताओ उस अक्षांश पे कहाँ बैठे हैं? वो दस डिग्री अक्षांश तो पूरी इतनी बड़ी है भैया, पूरी पृथ्वी के चक्कर लगा के आए क्या? तो उन्होंने बोला कि नहीं सर, हम आपको समझाते हैं, हमने क्या अक्षांश और देशांतर दोनों पढ़ा है। तो उन्होंने बोला कि देखो एक सीधी रेखा ऊपर से भी आती है, यह जो ऊपर से नीचे की तरफ आ रही है इसको बोलते हैं देशांतर। क्या बोलते हैं? देशांतर। इस देशांतर पर, इस बिंदु पर आपको क्या मिल जाएंगे? विकास जी मिल जाएंगे। मतलब कि आप देशांतर बता दो और उनको ये अक्षांश बता दो, और वो जहाँ पर कट कर रही हैं उस बिंदु पर ये क्या हो गया आपका, विकास जी बैठे हैं। अब ये देशांतर कितने पर है? अगर सपोज करो ये देशांतर आपकी है, यहाँ पर अगर आपने डिग्री देखा तो ये डिग्री आई आपकी बीस डिग्री आ गई। तो आपने क्या बोला, दस डिग्री लैटिट्यूड और बीस डिग्री लॉन्गिट्यूड पर विकास जी आपको मिल जाएंगे। इतना उन्होंने बता दिया। और ऊपर से फिर उन्होंने हवाई जहाज़ भेजा और वो हवाई जहाज़ में लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड सेट कर दिया, उसी लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड पर आए और मुझे ले जाने की कोशिश करी, लेकिन मुझे वो ले जा नहीं पाए। ठीक है, अब आ जाओ कॉन्सेप्ट पे। देखो कितना प्यारा बता रखा है इसमें। देशांतर क्या है? किसी स्थान की स्थिति को बताने के लिए उस स्थान के अक्षांश के अतिरिक्त कुछ और जानकारियों की आवश्यकता भी होती है। इन्होंने बताया कि प्रशांत महासागर में स्थित टोंगा द्वीप, यदि मैं आपसे पूछूं टोंगा द्वीप कहाँ पर स्थित है, तब आप बता सकते हैं कि प्रशांत महासागर में टोंगा द्वीप स्थित है। दूसरा, हिंद महासागर में स्थित है मॉरिशस द्वीप। अच्छा, ये दोनों के एक ही अक्ष, एक ही अक्षांश पर स्थित हैं, बिल्कुल एक ही अक्षांश पर स्थित हैं, लेकिन इनकी जगह बताने के लिए हमें किसकी आवश्यकता पड़ती है? देशांतर की आवश्यकता पड़ती है। सही स्थिति जानने के लिए, पता करने के लिए हमें उत्तरी ध्रुव को दक्षिणी ध्रुव से जोड़ने वाले संदर्भ रेखा से पूरब या पश्चिम की ओर इन स्थानों की दूरी कितनी है, इससे ध्यान करना पड़ेगा। अच्छा, इन संदर्भ रेखाओं को आप क्या बोलते हैं? देशांतरीय याम्योत्तर। राम याम्योत्तर क्या होता है? मेरिडियन। क्या होता है? मेरिडियन रेखा। क्या होता है? मेरिडियन रेखा। ये होती है लॉन्गिट्यूडनल मेरिडियन रेखा। और ये कहाँ से कहाँ तक चलती है? उत्तरी ध्रुव से लेके नीचे दक्षिणी ध्रुव तक चलती है। अच्छा, अब इसके लिए एक बड़ी समस्या थी, अब इसको समझो, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। इस देशांतर रेखा से इस देशांतर रेखा के बीच को हम वही अंशों के माध्यम से डिनोट करते हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं? डिग्री बोलते हैं। अब मुझे एक चीज़ बड़े अच्छे से समझाओ आप, ये हमने क्या किया, प्याज लेके आना पड़ेगा मुझे। पहले आप एक चीज़ बताओ, ये हो गई सब हमारी प्यारी पृथ्वी, अब मुझे ये बताओ कि इसमें देशांतर रेखा मैं कहाँ से शुरू करूँ? देखो हमने अक्षांश को तो ये बता दिया कि साहब आधी आपने कर दी पृथ्वी को, उसको आपने जीरो डिग्री मान लिया। अब देशांतर को मैं कहाँ से स्टार्ट करूँ? देखो ये गोल पृथ्वी है, समझ रहे हो, ये उत्तरी ध्रुव था, ये दक्षिणी ध्रुव था। क्या ये उत्तरी ध्रुव है और ये दक्षिण ध्रुव है, समझ रहे हो। जैसे वो हमारा प्याज था ना, ऊपर से तो कहीं से भी नीचे लिया हो, ऊपर से तो कहीं से भी नीचे लिया हो, अब उसमें से मैं कौन सा मानूं? देखो जैसे ये हमारी पृथ्वी थी, यहाँ से नीचे आ गया, ये मैंने मान लिया देशांतर है। अब ये तो पूरी गोल है ना भैया, कहीं से भी लिया हूँ तो इसमें मैं कौन सी जगह से मानूं, कहाँ से आपको बताऊं, ये तो गोल है, जगह कैसे बताऊं? तो इन्होंने बोला कि साहब जगह बताने के लिए आपको ये जीरो डिग्री तय करना पड़ेगा, जीरो डिग्री देशांतर तय करना पड़ेगा। और जीरो डिग्री देशांतर हमने तय किया, जैसे ये ये ऊपर से नीचे एक रेखा आ रही है जिसको हमने क्या बोला कि साहब ये जीरो डिग्री आपकी क्या है, लॉन्गिट्यूडनल रेखा है, लॉन्गिट्यूडिनल रेखा है, समझ गए, मतलब कि हमारी देशांतर रेखा ये है। ठीक है साहब, ये हमारी देशांतर रेखा है। अब मुझे बताओ, अब ये देशांतर रेखा जो जीरो डिग्री है, ये जीरो से तीन सौ साठ डिग्री क्यों नहीं हुई? जीरो से तीन सौ साठ डिग्री क्यों नहीं हुई? जैसे कि आपको ध्यान है कि अक्षांश रेखा जीरो से नब्बे डिग्री के अधिकतम हो सकती है, इसी प्रकार से ये देशांतर रेखा जीरो से तीन सौ साठ डिग्री क्यों नहीं हुई? अरे भैया जीरो से तीन सौ साठ डिग्री होगी तो बात तो वही हो गई ना, आप कोई स्थान कैसे बताओगे फिर? तो इन्होंने क्या किया, जीरो डिग्री जो ये तय करी, इन्होंने कहा ये जीरो डिग्री के ईस्ट में आप जाओगे कहाँ तक, एक सौ अस्सी डिग्री तक, और वेस्ट में आप जाओगे एक सौ अस्सी डिग्री तक, तो क्या होगा, आप स्थान बताने लायक हो जाओगे। अगली बात मुझे बताओ, ये एक सौ डिग्री एक सौ अस्सी डिग्री वापस पीछे आके मिल जाएंगी ना। यह ये रेखा यहाँ पीछे आई और ये रेखा यहाँ पर पीछे आई, मतलब कि यह जो रेखा है आपकी जीरो डिग्री देशांतर रेखा, ये क्या बना रही है, बृहत वृत्त बना रही है। मेरे कहने का तात्पर्य ये है कि जैसे ये अगर आपकी पृथ्वी है, ये आपकी बीच की, यह आपकी बीच की अगर देशांतरी रेखा है, तो मुझे बताओ ये पीछे से ऐसे आ रही है ना, ये बैक साइड में से होके तो आ रही है, मतलब कि एक टुकड़ा आपका ये हो गया, समझ रहे हो, और यही आगे से आ रहा है। तो मतलब जहाँ पर एक सौ अस्सी डिग्री और एक सौ अस्सी डिग्री ईस्ट और वेस्ट की रेखाएं मिल रही हैं, तो वो तो को एक ही तो रेखा है, मतलब ये पीछे आके यहाँ पर मिल गई तो ये कौन सी रेखा है, वही तो रेखा है। और इसी को हमने क्या बोला कि ईस्ट की रेखा, जैसे ये प्याज है, क्या है कि मेरे को तसल्ली नहीं मिलेगी जब तक आपको ये ध्यान में नहीं आ जाएगा। देखो मेरे प्यारे दोस्तों, ये आपका जीरो डिग्री क्या है, देशांतर है। अब मुझे बताओ, ये देशांतर में मैंने बोला कि इस तरफ चला, और इस दिशा में मैं चला तो यहाँ पर 180 डिग्री चला और यहाँ पर भी 180 डिग्री चला, और 180 डिग्री पर आने के बाद हम 180 डिग्री यहाँ पर आके मिला और 180 डिग्री आके यहाँ पर मिला। तो यह जो रेखा बनी, यह जो रेखा बनी मतलब कि इस रेखा पर 180 डिग्री ईस्ट और 180 डिग्री वेस्ट दोनों इसी रेखा पर आके मिल रहे हैं। ध्यान रखना, स्टेटमेंट में इस प्रकार के प्रश्न आ जाए तो आप गलती मत करना। अब यह जो हमने चर्चा करी है ना, अब यहाँ पर आप समझ लो आपकी NCERT क्या बोलती है। बहुत प्यारी बात बोलती है। इन्होंने बोला कि जो देशांतरी याम्योत्तर कहते हैं उनके बीच की दूरी को देशांतर को अंशों में विभाजित करते हैं, और यह जो डिग्री होती है, यह जो अंश होते हैं, इन अंशों को हम किस में विभाजित करते हैं? मिनटों में विभाजित करते हैं। और ये मिनट किस में विभाजित करते हैं? सेकंड में विभाजित करते हैं। देखो ये अंश, मिनट और सेकंड का कॉन्सेप्ट समझ गए ना, तो जीवन में अब तुम्हारे कभी भी समय निकालने की गलती नहीं रहेगी, या लॉन्गिट्यूड लॉन्गिट्यूड और लैंटिट्यूड के माध्यम से समय निकालने की दुविधा हमेशा खत्म हो जाएगी। वो कई बार आप माइनस करने में बड़ी दिक्कत आती है ना, उसके लिए भी बात करेंगे। मतलब एक डिग्री में कितने मिनट होते हैं? साठ। और हमारे भैया सेकंड कितने हो गए फिर? साठ। समझ गए? साठ ही मिनट होंगे और साठ ही क्या होंगे? सेकंड होंगे। ध्यान रखना, आगे देखना जब इसको हल करोगे ना क्वेश्चन मेरे साथ में तो आपको आनंद आ जाएंगे। आगे कहता है ये, यह अर्धवृत्त है तथा इनके बीच की दूरी को ध्रुवों की तरफ बढ़ने पर घटती है। बड़ी सरल सी बात है। ध्रुवों की तरफ यदि मैं बढ़ता हूँ, ये मेरी मेरिडियन रेखा है, मैं ध्रुवों की तरफ बढ़ता हूँ तो मुझे मालूम पड़ता है कि सारी जाके ध्रुवों में इस बिंदु पर मिल जाती है। मतलब ध्रुवों पर बढ़ने पर एक प्रॉपर्टीज मुझे मालूम पड़ गई, ये घट रही हैं। और मैं विषुवत रेखा की तरफ आता हूँ तो ये बढ़, सबसे ज़्यादा मुझे इनकी बीच की दूरी कहाँ मिलेगी? विषुवत रेखा पर ही मिलेगी। अक्षांश रेखाओं से भिन्न सभी देशांतरीय याम्योत्तर की लंबाई समान होती है। बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट। यदि आपने प्याज ऐसे काटा, ऐसे स्लाइस काटी आपने ऊपर से ऐसे काटी, तो मुझे एक बार बताओ इन सब की जो लंबाई है वो कैसी रहेगी? समान रहेगी, समान रहेगी। बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। दूसरा, यदि यदि मैं बात करूं आपसे अक्षांश की, ये अक्षांश की, यदि मैं अक्षांश की बात करूं तो प्याज को आप ऐसे काटोगे, बीच में से अक्षांश में से एक काटा, फिर ये अक्षांश ये काटा, दूसरा ये काटा, तीसरा ये काटा, चौथा ये काटा और पांचवा ये काटा, तो ये जो स्लाइस कटेंगी इनकी लंबाई क्या समान रहेगी क्या? बिल्कुल नहीं रहेगी। यदि मैं आपसे ये स्टेटमेंट पूछता हूँ कि देशांतर की लंबाई, देशांतर रेखाओं की लंबाई सदैव समान रहती है और अक्षांश रेखाओं की रेखाओं की अक्षांश रेखाओं की लंबाई असमान रहती है, तो क्या बोलोगे? स्टेटमेंट साहब बिल्कुल सही है। क्यों सही अब ध्यान में आ गया ना, क्योंकि भैया यह जो हमारी रेखाएं हैं, अक्षांश रेखाओं को जैसे जैसे आप ऊपर बढ़ते जाओगे ध्रुवों की तरफ तो क्या होगी, छोटी होती जाएंगी, और देशांतर रेखाएं जो हैं आपकी हमेशा समान रहती हैं, क्योंकि भैया ये ऊपर उत्तरी ध्रुव से आ रही हैं और दक्षिण ध्रुव में मिल रही हैं, उत्तरी ध्रुव से आ रही हैं, दक्षिण ध्रुव में मिल रही हैं, और पूरा एक सर्कल बना के मिल रही हैं। क्लियर है? बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था। अगली बात ये कह रहे हैं कि मुख्य संख्याओं में व्यक्त करना कठिन होता है इनको, इसीलिए सभी देशों से निश्चय किया, सभी देशों ने मिलकर निश्चय किया कि ग्रीनविच, जहां ब्रिटिश राजकीय वैधशाला स्थित है, यहाँ से जो भी याम्योत्तर गुजर रही है, जो भी प्राइम मेरिडियन गुजर रही है, उसी को उन्होंने क्या बोला, प्राइम मेरिडियन बोल दिया, प्रमुख याम्योत्तर बोल दिया। और यह पूर्व और पश्चिम की गिनती शुरू कर दी। इसके माध्यम से आपको तय हो गया कि ये जीरो डिग्री रेखा है, यहाँ से पूर्व में जाओगे तो आपको उत्तरी आएगी, यहाँ से पश्चिम में जाओगे, सॉरी यहाँ से आप पूर्व में जाओगे तो आप समय आपका बढ़ेगा और पश्चिम में जाओगे तो आपका समय घटेगा। और इसका सबसे बड़ा लाभ क्या है, समय के साथ साथ स्थान भी आप तय कर सकते हो कौन सा कहाँ बैठा है। जितने भी जीपीएस चल रहे हैं वो लॉन्गिट्यूड और लैंगिट्यूड बेसिस पे ही चल रहे हैं। क्लियर है ये बात, स्पष्ट है? अब इसमें एक चीज़ और देखो, इसी प्राइम मेरिडियन को हम ग्रीनविच मीन टाइम बोलते हैं, क्योंकि लंदन में स्थित जो ये ग्रीनविच वैधशाला है इसी के नाम पर तय कर दिया। लेकिन आपको जानकर बड़ा दुख होगा, यह जो पहले जीरो डिग्री याम्योत्तर रेखा है ना, उज्जैन से गुजरा करती थी भारत के, लेकिन भारत से उज्जैन से गुजरने से तो फिर अंग्रेजों का दिक्कत हो जाती ना, जो अहंकार होता है। और वह अगर सटीक गणना आपको करनी है ना स्थान की, तो वो उज्जैन के लिए याम्योत्तर को ही बड़ा सटीक माना जाता था। चलिए, जिसकी लाठी उसकी भैंस। आगे देखो, आगे क्या कहता है ये कि जैसे भैया जो अक्षांश है जीरो डिग्री विषुवत रेखा है, उत्तरी गोलार्ध, ये उत्तरी गोलार्ध और ये पूर्वी गोलार्ध में पृथ्वी को विभाजित करती है। उसी प्रकार से मेरे प्यारे दोस्तों, यह जो हमारी याम्योत्तर है, जीरो डिग्री हमने याम्योत्तर मानी है, मतलब प्राइम मेरिडियन मानी है, यह भी पूर्वी गोलार्ध और पश्चिमी गोलार्ध में पृथ्वी को क्या करती है, दो भागों में विभाजित करती है। मतलब कि जीरो डिग्री यहाँ से चली तो यहाँ पर पहुंची 180 डिग्री पर, ये भी जीरो डिग्री से यहाँ पर चला और पहुंचा कितना 180 डिग्री पर, और दोनों जाके एक जगह आके मिल गए। देखिए, देखो, इन्हीं देशांतरों के माध्यम से विश्व में समय क्षेत्र का विभाजन किया जाता है। कैसे किया जाता है ये हमने देखा सब ग्रीनविच, जिसको हमने जीरो डिग्री माना, और जो लंदन की वैधशाला से रेखा गुजर रही है जिसको हमने मान लिया कि साहब ये जीरो डिग्री प्राइम मेरिडियन है या ये जीरो डिग्री प्रधान देशांतर रेखा है। यदि हम इस जीरो डिग्री से पूरब की तरफ चलेंगे तो समय क्या होगा, आगे की तरफ होगा। यदि हम इसके पश्चिम की तरफ चलेंगे तो समय क्या होगा, पीछे होता जाएगा। स्पष्ट है। और एक हमने यह अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा देख रखी है, ये जैसे जैसे आगे चीज़ें आएंगी ना उनको समझते जाना। अभी केवल इसमें देख लो कि जीरो डिग्री ग्रीनविच रेखा है, मैं पूरब की तरफ चलूँगा तो समय बढ़ेगा और पश्चिम की तरफ चलूँगा तो समय घटेगा। कहाँ से, जीरो डिग्री, इस ग्रीनविच मीन टाइम से। ये टाइम जोन्स बता रखे हैं ना दोस्तों, ये सब आगे आ जाएंगे। देखो भारत में कितने टाइम जोन है इसमें, अच्छा ये समय का अंतर बताया साढ़े पाँच घंटे का, मतलब कि ये देखो स्पष्ट कर देता हूँ मैं आपके लिए।
ये जो ग्रीनविच रेखा है भारत, अगर यहाँ पर एक, यदि भारत में सपोज करो पाँच बज रहे हैं शाम के, तो यहाँ पर इस समय क्या बज रहे होंगे? साढ़े ग्यारह बज रहे होंगे। क्या? साढ़े ग्यारह बज रहे होंगे, दोपहर के साढ़े ग्यारह बज रहे होंगे। और ये अपना भारत जो है, यहाँ से अगर आप इनका समय का अंतराल देखते हैं तो कितने घंटे का है? साढ़े पाँच घंटे का। ग्रीनविच मीन टाइम से लेके भारत के समय में कितना अंतराल है? साढ़े पाँच घंटे का अंतराल है। स्पष्ट है ये बात? क्लियर? देशांतर और समय, यह देख लो। देखो जो हमने देखा था ना, जैसे कि ये क ख ग घ ण ये अक्षांश के रूप में प्रदर्शित हो रही हैं, और यह जो एक दो तीन चार रेखा ये देशांतर के रूप में प्रदर्शित हो रही हैं। तो ये अगर जहाँ पर कट रही हैं इसको अ स्थान बता दिया, इसको ब स्थान बता दिया। ये अब आपको ध्यान में आ गया कि इन देशांतर और अक्षांश के माध्यम से आप स्थान का कैसे पता लगा सकते हैं। समझ गए? अब समय की बात देख लेते हैं। समय के लिए हमने देखा कि जीरो डिग्री जो ग्रीनविच मीन टाइम था उसमें पूरब पर जाने पर समय बढ़ता है और पश्चिम की तरफ जाने पर समय घटता है। अच्छा, अब ये NCERT का भी देख लेते हैं। समय को मापने का सबसे अच्छा साधन पृथ्वी, चंद्रमा और ग्रहों की गति है। दोपहर के समय सूर्य की जो परछाई सबसे छोटी और सूर्योदय तथा सूर्यास्त के समय सबसे लंबी होती है। इंपॉर्टेंट बात, ग्रीनविच पर स्थित प्रमुख याम्योत्तर पर सूर्य जिस समय आकाश के सबसे ऊंचे बिंदु पर होगा उस समय याम्योत्तर पर स्थित सभी स्थानों पर दोपहर होगी। वो बड़ी अच्छी बात बोली इसने। ये जो zero degree Greenwich mean time है ना, जो हमने देखी थी, सपोज करो ये हमारी पृथ्वी है, ये सब अपनी ग्रीनविच मीन टाइम हो गई। यहाँ पर यदि सूरज जी ऊपर चमक रहे हैं तो इस ग्रीनविच मीन टाइम पे क्या होगा? जीरो डिग्री पर यहाँ पर बारह बज रहे होंगे, क्योंकि ऊपर ही चमक रहा है ना बिल्कुल सीधे। अच्छा मुझे एक दूसरी बात बताओ, इसके पीछे जो 180 डिग्री है वहाँ पर क्या रहोगा? वहाँ पर रात हो रही होगी। अच्छा मुझे बताओ, ये बारह बज रहे हैं दोपहर के, देखो बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, बारह बज रहे हैं दोपहर के, कहाँ पर? जीरो डिग्री पर इस समय। इसके ठीक पीछे 180 डिग्री पर क्या हो रहा होगा? रात के बारह बज रहे होंगे। क्या? रात के बारह बज रहे होंगे। 180 डिग्री ठीक इसके पीछे घूम के जाएगा ना वहाँ पर, तो क्या बजेंगे? बारह ही बजेंगे। तभी तो 24 घंटे हो रहे हैं, क्योंकि 12 घंटे यहाँ से यहाँ तक पहुँचने के और वापस ऊपर से वापस 12 घंटे में पीछे 180 डिग्री से 0 डिग्री पर आने के, तो ये कितने होंगे? 24 घंटे होंगे। 24 घंटे को दो भागों में बांट दिया आपने। आप जानते हो कि जो प्रशा ये अपनी जो देशांतर रेखा है ये क्या करती है, पृथ्वी को उत्तर से दक्षिण में यदि आप चाकू से काटो तो दो भागों में बढ़ जाएगी। ऐसे एक अर्ध गोलार्ध दिए, एक आधा आपका गोलार्ध दिए, पूर्वी गोलार्ध और पश्चिमी गोलार्ध। और आपने देखा, आपने ये देखा ही था देखो बहुत अच्छी लाइन है ये। ये आपने देखा कि जो प्रधान प्रमुख याम्योत्तर रेखा है, यहाँ से ये सूर्य भगवान पीछे जाएंगे तो यहाँ पर कहाँ पहुँच जाएंगे, 180 डिग्री पर पहुँच जाएंगे। और वापस यहाँ से 180 डिग्री से यहाँ पर आएंगे तो 0 डिग्री पर पहुँच जाएंगे। और हम जानते हैं कि 180 डिग्री हमारे इस पृथ्वी को दो समान, एक तो पूर्वी गोलार्ध और एक पश्चिमी गोलार्ध में बांटती है। इसका मतलब 24 घंटे, 24 घंटे में से आधा गोले में पहुंचने में 12 घंटे और आधे गोले में वापस पहुंचने में 12 घंटे। तो ठीक 180 डिग्री पर क्या हो रहा होगा, यदि यहाँ पर 12 बज रहे हैं, यदि यहाँ पर 12 बज रहे हैं तो 180 डिग्री पर रात के 12 बज रहे होंगे, 12 घंटे का अंतर होगा। चलो एक चीज़ और बताओ मुझे कि ये 0 डिग्री से यहाँ पे 90 डिग्री पे पहुँच गया तो क्या हो जाएगा, मैंने आपको बताया एक चौथाई, मतलब 24 घंटे का एक चौथाई कर दो, मतलब सिक्स छः घंटे। तो यदि अगर 12 बज रहे हैं दोपहर के तो यहाँ पर क्या बज रहे होंगे, यदि पूरब में 12 बजे आपको देखना है, मतलब कि एक चौथाई करना है तो एक चौथाई कर दो आप, 24 घंटे का मतलब 6 घंटे। तो मतलब 12 बज रहे हैं दोपहर के तो यहाँ पर क्या बज रहे होंगे, 6 बजे शाम के हो रहे होंगे। इसी प्रकार से 90 डिग्री आप यहाँ पर चल जाओ पश्चिम में तो यहाँ पर क्या होंगे, 6 घंटे पहले, मतलब कि सुबह के 6 बज रहे होंगे। कहाँ पर, पश्चिम में, और 6 बज रहे शाम के पूरब में। समझ में आ गया वो 90 डिग्री का कॉन्सेप्ट क्यों इतना इंपॉर्टेंट था। अब एक और इम्पॉर्टेंट बात देखो कि हमने ऐसा किया क्यों साहब, पूरब में ही आपने क्यों बढ़ाया, पश्चिम में बढ़ा देते। पश्चिम में जाने पर तो कम कर रहे हैं, पूरब में जाने पर समय बढ़ाते जा रहे हैं। देखो मेरे प्यारे दोस्तों, जो पृथ्वी है हमारी अपने एक्सिस पर किधर घूमती है, पश्चिम से पूरब की तरफ घूमती है। कहाँ घूमती है, पश्चिम से पूरब की तरफ घूमती है। और इस पश्चिम से पूर्व, जैसे पश्चिम से पूरब की तरफ घूम रही है, देखो ये पृथ्वी है, ये एक्सिस है, ये कहाँ टर्न ले रही है, पश्चिम से पूरब की तरफ ले रही है, वेस्ट टू ईस्ट घूम रही है। और ये हमारे सूरज जी भगवान आ रहे हैं। अब मुझे बताओ, सूरज जी सबसे पहले रोशनी ये आई, फिर ये पृथ्वी और घूम गई तो फिर रोशनी कहाँ पहुँचेगी, यहाँ, और घूम गई तो यहाँ, और घूम गई तो यहाँ, फिर पीछे की तरफ रोशनी पहुँचने लग जाएगी। मतलब कि जैसे जैसे पृथ्वी टर्न करती जाएगी, सूरज जी की रोशनी, सूरज जी का प्रकाश वहाँ पहुँचता जाएगा। लेकिन सबसे पहले कहाँ पड़ेगा, जो ईस्ट में इसके सामने सबसे पहले पड़ेगा। फिर ईस्ट से आप वेस्ट की तरफ चलोगे तो क्या होगा, समय कम होता चल जाएगा। क्यों कम होता चल जाएगा, क्योंकि भैया ये पृथ्वी वेस्ट टू ईस्ट घूम रही है। क्यों पृथ्वी वेस्ट टू ईस्ट घूम रही है? जैसे ईस्ट में पहले प्रकाश पड़ा और घूमी, वेस्ट का इलाका सूरज जी के सामने आया, तब वहां जाकर प्रकाश पहुंचेगा, और घूमी तो भैया और घूमने पर जो ईस्ट था वो तो आगे चले गया, लेकिन वेस्ट में जो था वो आपका आगे आएगा अब सूरज जी के। तो इसी प्रकार से क्या होगा, जैसे जैसे वेस्ट का देश सूरज जी के प्रकाश के सामने आता रहेगा वहां पर तब दिन होगा, और ईस्ट में तो जो भैया घूम के दिन हो गए और भी आगे चले गया वो। तो हमेशा इसलिए ध्यान रखना, पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की तरफ घूर्णन करती है। इसी वजह से, और सूरज जी की तरफ हम जानते हैं ईस्ट से सूरज जी हमारे उग रहे हैं, आगे इसकी भी और क्लैरिफिकेशन आ जाएगी। इसी कारण से हमारे यहाँ पर हम ईस्ट की तरफ बढ़ते हैं, पूरब की तरफ बढ़ते हैं तो समय को बढ़ाते हैं, और पश्चिम की तरफ घटते हैं तो समय का आकलन करते हुए समय को घटाते हैं। पृथ्वी पश्चिम से पूरब की ओर चक्कर लगाती है, अतः वे स्थान जो ग्रीनविच के पूरब में है वहाँ समय आगे और जो पश्चिम में है वहाँ समय पीछे होगा। क्लियर। पृथ्वी लगभग 24 घंटे में 360 डिग्री घूम जाती है, एक घंटे में 15 डिग्री घूमेगी और 4 मिनट में 1 डिग्री घूमेगी। ये कैलकुलेशन भी आप हाथों हाथ समझ लो। देखो जो 360 डिग्री हमने देखा 24 घंटे में, कितने घंटे में? 24 घंटे में। तो एक घंटे में कितना हो गया? 360 बटा चौबीस, ये कितना आ गया? 15 डिग्री। कितना आ गया? 15 डिग्री। एक घंटे में कितना डिग्री घूम रहा है सूर्य भगवान? 15 डिग्री घूम रहे हैं। अब मुझे बताओ, हमें मालूम पड़ गया कि सब एक घंटे में 15 डिग्री घूमती है, एक घंटे में 15 डिग्री घूमती है, तो एक डिग्री में कितना घूमेगी? देखो हम सभी जानते हैं कि एक घंटे में कितने मिनट होते हैं? 60 मिनट होते हैं। ये हो गया भैया 60 मिनट घूमती है 15 डिग्री में, तो ये कितना आ गया? 4 डिग्री आ गया। कितना आ गया? 4 डिग्री आ गया। कितना डिग्री आ गया? 15 चौकू 60, 4 डिग्री, मतलब 4 मिनट आ गया, माफ़ करना 4 मिनट आ गया। मतलब कि एक डिग्री में 4 मिनट हमारी पृथ्वी, मतलब 4 मिनट में एक डिग्री हमारी पृथ्वी अपना स्थान परिवर्तन कर लेती है। तो सीधी सी इक्वेशन क्या बन गई, अगर मैं इसको समराइज करूं तो 360 डिग्री मतलब 24 घंटे में, 15 डिग्री मतलब एक घंटे में, और एक डिग्री मतलब 4 मिनट में। मतलब एक डिग्री पृथ्वी, एक डिग्री सूरज जी घूमेंगे तो एक डिग्री सूरज जी अपनी जगह बदलेंगे तो कितना समय लगेगा? 4 मिनट लगेगा। 15 डिग्री अपनी जगह बदलेंगे तो 1 घंटा लगेगा, और 360 डिग्री मतलब अपने स्थान से चल के वापस उसी स्थान पर आने में उनको 24 घंटे लगते हैं, और उसी को हम क्या बोलते हैं? 360 डिग्री बोलते हैं। देखो जो आपसे डिस्कस किया था ना कि यदि ग्रीनविच समय से एक घंटा आगे अर्थात वहाँ दोपहर का 1 बजा होगा, लेकिन ग्रीनविच से 15 डिग्री पश्चिम का समय ग्रीनविच समय से 1 घंटा पीछा होगा। कहने का तात्पर्य ये है, जैसे यदि ग्रीनविच है तो ये तो हो गया पश्चिम और ये हो गया पूरब। यहाँ से यदि 15 डिग्री आप चलते हो तो आपको मालूम है सीधा सा 15 डिग्री चलने का मतलब हो गया 1 घंटा। तो यहाँ पर 15 डिग्री अगर सूरज जी आ गए और यहाँ पर यदि 12 बज रहे हैं दोपहर के, तो 15 डिग्री यहाँ पर बढ़ गया तो क्या हो गया? 60 मिनट। 60 मिनट से क्या तात्पर्य हो गया, यहाँ 12 बज रहे हैं तो इस समय यहाँ क्या बज रहे होंगे? 1 बज रहे होंगे, क्योंकि हमने बोला था पूरब की तरफ चलने पर समय जोड़ देते हैं। अच्छा, पश्चिम की तरफ 15 डिग्री चलने पर हम जानते हैं 15 डिग्री में 60 साठ मिनट का साठ मिनट का डिफरेंस आता है समय में। और हम जानते हैं पश्चिम की तरफ चलने पर समय कम होता है। तो यदि हम 12 बजे यहाँ पर खड़े होकर आपसे पूछूं कि भैया तुम्हारे क्या समय हो रहा है, तो आप क्या बोलोगे? देखो जी, अगर आप यहाँ पर हो 15 डिग्री पर, तो आप बोलोगे साहब हमारे यहाँ पर दोपहर के एक बज रहे हैं। और यदि मैं फ़ोन करके आपसे पूछूं कि साहब यहाँ के वाले व्यक्ति से कि तुम्हारे यहाँ पर क्या समय हो रहा है, जो 15 डिग्री वेस्ट पर बैठा है, तो वो क्या बोलेगा? हमारे यहाँ पर अभी 11 बजे हैं। क्या? हमारे यहाँ पर अभी 11 बजे हैं। यहाँ तक क्लियर है? अगला इसमें प्रश्न है कि हम मानक समय क्यों मानते हैं, उसके बारे में आपको ध्यान में आ ही गया है। देखो ये भी देख लो, ये भी इंपॉर्टेंट है, हाथों हाथ ही। अलग अलग <clears throat> याम्योत्तर पर स्थित स्थानों के स्थानीय समय में अंतर होता है। उदाहरण के लिए बहुत से देशांतर से होकर गुजरने वाली रेलगाड़ियों के लिए समय सारणी तैयार करना बहुत कठिन हो जाएगा। भारत में गुजरात के द्वारका तथा असम के डिब्रूगढ़ के स्थानीय समय में लगभग एक घंटा पैंतालीस मिनट का अंतर है। इसलिए आवश्यक है देश के मध्य भाग से होकर गुजरने वाली किसी याम्योत्तर के स्थानीय समय को और इस याम्योत्तर रेखा के स्थानीय समय को पूरे देश का मानक समय मान लिया जाए। और ये मानक समय हम किसको बोलते हैं? साढ़े बयासी डिग्री को बोलते हैं भारत के लिए। अच्छा, और ये मानक याम्योत्तर कहाँ कि, किससे गुजरता है, ये सब आपको अगली कक्षाओं में ध्यान आता जाएगा। अब मुझे बताओ, कोई गुजरात में यहाँ पर व्यक्ति बैठा है और उसने मुझे बोला अगर ये याम्योत्तर रेखा को हम मानक समय ना माने, और मैं बैठा हूँ डिब्रूगढ़ में, और आपने बोला मुझसे कि साहब मैं आपको बारह बजे फ़ोन करूँगा, दोपहर में बारह बजे फ़ोन करूँगा, और लेकिन मेरे तो भैया अगर मैं मानक याम्योत्तर मतलब मानक मेरिडियन ना मानूँ तो क्या होगा, मेरे तो बारह बज चुके भैया एक घंटे पैंतालीस मिनट पहले ही, तो मेरे यहाँ पर तो अभी क्या बज रहा है, एक बजकर पैंतालीस मिनट बज रहे हैं दोपहर के, और मैं इंतज़ार करता रहूँगा इसके फ़ोन का कि साहब बारह बजे इसका फ़ोन आने वाला है। अगर मानक समय या मानक याम्योत्तर नहीं मानेंगे तो ये समस्या आती है। इसीलिए हम क्या करते हैं, मानक समय को मानते हैं और टाइम जोन बनाते हैं। क्या बनाते हैं? टाइम जोन बनाते हैं। स्पष्ट है? साढ़े अड़सठ डिग्री पूर्व और साढ़े सत्तानवे डिग्री पूर्व में हम कहाँ हैं? भारत पूर्वी देशांतर, पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। यदि आप देशांतर के हिसाब से बात करो तो साढ़े अड़सठ डिग्री पूर्व और सत्तानवे डिग्री पूर्व हमारे माना जाएगा देशांतर के हिसाब से। सरल सी बात जो आपको ध्यान आई चुकी है, भारत ग्रीनविच के पूर्व में साढ़े बयासी डिग्री पूर्व में स्थित है। यहाँ का समय ग्रीनविच समय से पाँच घंटा तीस मिनट आगे, इसलिए लंदन में जब दो बज रहे होंगे तो हमारे यहाँ पर साढ़े सात शाम के बज रहे होंगे। स्पष्ट है। कुछ देशों का देशांतरीय विस्तार अधिक होता है जिनके कारण वहाँ एक से अधिक मानक समय अपनाया गया। उदाहरण के लिए रूस में ग्यारह मानक समयों को अपनाया गया। जैसे भारत में एक ही है ना, ऐसे रूस में आपको ग्यारह टाइम जोन मिल जाएंगे। पृथ्वी को एक एक घंटे वाले 24 समय क्षेत्रों में बांटा गया। इस प्रकार प्रत्येक समय क्षेत्र 15 डिग्री देशांतर तक के क्षेत्र को घेरता है। यदि आपसे कोई पूछ ले कि टाइम जोन है वह टाइम जोन आ, कितने घंटे का मान के चलते हो? तो हम बोलेंगे भैया पृथ्वी को 24 घंटे के टाइम जोन में बांट रखा है। ध्यान रखना 24 घंटे के टाइम जोन में बांट रखा है। ये जो रशिया है इसमें जो ये 11 मानक समय मान रखे हैं, तो इसको एक टाइम जोन को एक घंटे के हिसाब से 11 घंटे का मानक समय मान रखा है। समझ रहे हो कि मतलब कि सूरज जी उग के 11 घंटे में कहाँ से कहाँ पहुँच जाते हैं, मतलब कि इतने एरिया, इतना बड़ा एरिया है, इसको फिर डिवाइड कर दिया किससे, 11 टाइम जोन में डिवाइड कर दिया। क्लियर है? अच्छा, मैं आपसे कुछ प्रश्नों के बारे में अब डिस्कस करना चाहता हूँ। आपको ध्यान तो हो कि छठी की हमने पुस्तक के छोटे छोटे बेसिक कॉन्सेप्ट पढ़े हैं, वो कितने इंपॉर्टेंट हैं। देखो साहब, पहला क्वेश्चन है, ये आपकी स्क्रीन पर आ गया होगा, निम्नलिखित में से कौन सा एक ग्लोब पर वृहत वृत्त नहीं है? वृहत वृत्त मतलब पूरा एक सर्किल बन रहा है, मतलब कि 360 डिग्री मान के चलो आप। ऑप्शन आपके ए विषुवत रेखा, बी मुख्य देशांतर रेखा, सी 60 डिग्री पूर्वी देशांतर और डी 60 डिग्री उत्तरी रेखा। ये चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं। अच्छा मुझे एक चीज बताओ, ग्लोब पर वृहत वृत्त तो आप समझ गए ना, जिसको ग्रेट सर्किल बोलते हैं, 360 डिग्री मैंने आपसे बोला। विषुवत रेखा कहाँ होती है? देखो बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, जो हमने चीज़ें समझी ना उसी से यहाँ पर काफ़ी चीज़ें सॉल्व हो जाएंगी। पहला इसमें ऑप्शन दिया ए विषुवत रेखा, ये हो गई हमारी विषुवत रेखा, ये पूरी सर्किल में आ रही है ना, एक चली 360 डिग्री, मतलब वृहत वृत्त है, 360 डिग्री का बना रही है। दूसरा मुख्य देशांतर रेखा, मतलब उत्तरी ध्रुव से दक्षिण ध्रुव में आई और फिर पीछे से होके वापस यहाँ पर निकल के आ गई, तो ये भी भैया पूरी एक तरीके से 360 डिग्री घूम रही है ना, घूम रही है ना, 0 डिग्री जो हमने देखा था 180 डिग्री तक जा रही थी वापस ये, तो ये भी अगर ऊपर से लेके वापस पीछे तक आऊँगा तो ये भी क्या है, एक वृहत वृत्त है। चलिए तीसरा 60 डिग्री पूर्वी देशांतर। अरे भैया ये जितनी भी देशांतर होंगी ना ये सभी वृहत वृत्त ही बनाएंगी। क्यों बनाएंगी? आप सबको मालूम है, यहाँ से पहुंची ये दक्षिण ध्रुव पर, दक्षिण ध्रुव से वापस पहुंची उत्तरी ध्रुव पर, मतलब कि हमने प्याज देखा था ना कि ऊपर से उसकी स्लाइस नीचे आई और फिर पीछे से ऊपर की तरफ पहुंची, तो ये भी क्या कहलाएगा आपका ग्रेट सर्कल या वृहत वृत्त कहलाएगा। लेकिन अक्षांश, अरे भैया एक प्रॉपर्टीज हमने देखी थी, अक्षांश जो होती हैं जैसे जैसे ध्रुवों की तरफ जाती हैं तो उनकी क्या होती है, आ, बीच की दूरी कम होती चली जाती है और उनकी लंबाई भी कम होती चली जाती है। प्याज की स्लाइस काटी यूं एक ऊपर नीचे ऐसे स्लाइस काटते जाओगे तो क्या होगा, ये आपकी इसकी रेखा की लंबाई कम होती चली जाएगी। देखो ये रहा, फिर ये स्लाइस रही, फिर ये स्लाइस रही, फिर ये स्लाइस रही, तो क्या होती चल जाएगी, कम होती चल जाएगी। तो अक्षांश रेखाओं में तो केवल एक ही ग्रेट सर्किल बनाता है और वो है 0 डिग्री आपका इक्वेटर। ये हो गया ना आपके छठी से क्वेश्चन सॉल्व इसी बेसिक के कॉन्सेप्ट से। ये भैया आपके उत्तराखंड पीसीएस का आया हुआ सवाल है। अच्छा अगला, चलिए एक, एक और बहुत प्यारा क्वेश्चन आपसे मैं पूछता हूँ। मैं क्यों जोर लगा रहा था ना देशांतर पे, देखो ये प्रश्न है, एक विमान 30 डिग्री उत्तरी अक्षांश, जैसे मान लो ये 30 डिग्री उत्तरी अक्षांश है, 30 डिग्री उत्तरी अक्षांश और 50 डिग्री पूर्वी देशांतर से उड़ान भरता है। मतलब कि ये 30 डिग्री और ये 50 डिग्री पूर्वी देशांतर मान लो आप, मतलब कि इस पॉइंट से इसने क्या किया, उड़ान भरा और पृथ्वी पर विपरीत सिरे पर नीचे उतरता है। मतलब पृथ्वी पर विपरीत सिरे पर, मतलब यहाँ पर है ना, इसके बैक साइड में जाके उतर रहा है, विपरीत सिरा हो गया ना इसके ये। अब मुझे एक बात बताओ मेरे प्यारे दोस्तों, ये तो जो हमारी अक्षांश है तो सेम ही रहेगी ना, यूँ पीछे से घूम के यूँ ही आ रही है ना ये, इस पर तो कहीं पर भी उतर जाओ आप, जचे जहाँ उतर जाओ आप, क्या तुम्हारे मन मन में आए वहाँ उतर जाओ, तो भी क्या होगा ये, ये तो भैया बीस डिग्री उत्तरी अक्षांश ही रहेगा ना, सॉरी तीस डिग्री है तो तीस डिग्री, तीस डिग्री उत्तरी अक्षांश ही रहेगा ना, इसमें कोई चेंज आने वाला है क्या? कहीं उतर जाओ, विपरीत उतर जाओ, दाएं उतर जाओ, बाएं उतर जाओ, अक्षांश की यदि बात करता हूं तो मैं, मतलब पीछे भी जाएगा ये तो पीछे भी जाके इसी अक्षांश पर ही तो उतरेगा। अच्छा अब मुझे बताओ, क्वेश्चन आता है देशांतर पे, ये देशांतर पे, ये देशांतर पे, ये देशांतर की बात आई, कितने डिग्री देशांतर है ये? 50 डिग्री पूर्वी देशांतर है। क्या? 50 डिग्री पूर्वी देशांतर है। अब मुझे बताओ, इसके ठीक विपरीत में, इस 50 डिग्री पूर्वी देशांतर के ठीक विपरीत में कौन सी देशांतर आ रही होगी? जैसे ये मेरा पृथ्वी है, ये देशांतर रेखा है जीरो डिग्री, समझ रहे हो ना, इस जीरो डिग्री के पीछे कौन सी आ रही होगी? 180 डिग्री आ रही होगी। क्यों एटी, 180 डिग्री आ रही होगी? ये जीरो डिग्री से यहाँ पर एक डिग्री, दो डिग्री, तीन डिग्री, पाँच डिग्री ऐसे बढ़ती जा रही है और पीछे आके 180 डिग्री पर मिल गई। सेम ऐसी एक डिग्री, दो डिग्री यहाँ पीछे बढ़ती जा रही है। अच्छा अगली बात, देशांतर वाला ग्लोब, ठीक है। अब ये जो देशांतर वाला ग्लोब है, मुझे बताओ कि हमने क्या बोला था, जीरो डिग्री से लेके, ये जैसे कि जीरो डिग्री से लेके 180 डिग्री तक तो हम क्या मानते हैं, पूरब, और ये क्या मानेंगे, पश्चिम। अब मैंने बोला सपोज करो ये यहाँ पर स्थित है, तो ठीक इसके विपरीत में ये कट रही है ना फांक, अगर ये 50 डिग्री पूरब में है तो इसके बैक साइड में तो 50 डिग्री पश्चिमी होगी ना, तो ये कहाँ उतरेगा मेरे प्यारे दोस्तों? ये मेरे प्यारे दोस्तों 50 डिग्री पूर्वी देशांतर के ठीक विपरीत 50 डिग्री पश्चिमी देशांतर में उतरेगा। कहाँ उतरेगा? 50 डिग्री पश्चिमी देशांतर में उतरेगा। यह प्रश्न भी आपके यूपीएससी में आया है। अब मुझे देखो, ये छोटे छोटे से कॉन्सेप्ट यदि आपने मन में बैठा लिए, इनको गंभीरता से ले लिया, तो इन प्रश्नों को आप आसानी से सॉल्व कर सकते हो। समझ गए इस प्रश्न को? चलो एक प्रश्न और आपके साथ ले लेता हूं मैं।
ये प्रश्न है, किसी स्थान का मानक समय निर्धारित करने का आधार होता है, ये आप आराम से बता सकते हैं। अभी हमने देखा प्रधान याम्योत्तर रेखा, जिसको प्राइम मेरिडियन लाइन बोलते हैं, इसी जीरो डिग्री से ही हम बताते हैं कि भैया समय क्या होगा पूरब में और पश्चिम में। स्पष्ट है। देखो ऐसे कई सारे प्रश्न बनते हैं जिनके माध्यम से आप आईएएस के और अपने पब्लिक सर्विस कमीशंस के सारे क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं, यदि ये बेसिक्स आपको मालूम है तो। अब छठी के भी अब एमसीक्यू देख लेते हैं। प्रधान याम्योत्तर का मान है जीरो डिग्री। शीत कटिबंध किसके नज़दीक पाया जाता है? देशांतरों की कुल संख्या कितनी है? 360 लगा दूं क्या? क्या होगा इसका सही उत्तर? 180। दक्षिण ध्रुव, अच्छा अक्षांश के लिए क्या होगा? 90 होगा, अधिकतम 90 ही हो सकता है। दक्षिणी ध्रुव वृत्त स्थित है, दक्षिणी ध्रुव वृत्त स्थित है उत्तरी गोलार्ध में, दक्षिणी गोलार्ध में। चलो दक्षिणी गोलार्ध में हो गया, इतना ही आप देख लेना। अच्छा मकर रेखा किस पर स्थित है? साढ़े तेईस डिग्री। मैंने क्या बताया था? दक्षिण, दक्षिणी गोलार्ध में। भारत का मानक याम्योत्तर है साढ़े बयासी डिग्री। देखो क्या है कि ये प्रश्न कई बार यूपीएससी या पब्लिक सर्विस कमीशन में ऐसे आ जाते हैं ना, तो हमें कई बार बड़े कठिन लगते हैं। जीरो डिग्री को क्या बोलते हैं? जीरो डिग्री को ही हम ग्रीनविच मीन टाइम, ये प्रधान याम्योत्तर रेखा बोलते हैं। देशांतरों के बीच की दूरी ध्रुवों की तरफ जाने पर घटती जाती है। उत्तर ध्रुव वृत्त डैश गोलार्ध में स्थित है, उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। कुछ प्रश्न बड़े अच्छे थे, बाकी आपने देख लिए होंगे। चलिए आज के सेशन यहीं समाप्त करते हैं। देखो कैसे भी करके इन छोटी-छोटी चीज़ों को समाहित करते जाना, सीखते जाना। आप विश्वास करो, जब आप जब दसवीं और हम बारहवीं की ज्योग्राफी कर लेंगे तो आप एक अलग ही लेवल पे होंगे, विश्वास कर लेना। हम और कुछ इधर उधर की किताबें नहीं पढ़ेंगे। देखो जो NCERT की किताबों के इतर कुछ मैटर हुआ तो मैं इसके साथ साथ ही आपको जोड़ के बता दूंगा। अच्छा इसके नोट्स कैसे बनाने हैं वो आपने अब समझ ही लिया कैसे बनाने हैं। धन्यवाद बहुत बहुत आपकी शुभकामनाओं के साथ में। भावना, आ, राहुल, शुभम, देखो ये ज्योग्राफी क्लास स्टार्ट कर दी है, इसको अच्छे से देखना, एक बार दो बार देखना, और कहीं पे कोई भी समस्या आए तो तुरंत मुझसे बात कर लेना। और आशा करता हूँ कि ज्योग्राफी का जैसे ही सेशन खत्म होगा तो तुम सभी विद्यार्थियों के बीच में अपने आप को बहुत मजबूत स्थिति में पाओगे। इसी शुभकामनाओं के साथ में आज का सेशन समाप्त करते हैं। और अब कब मिलेंगे? अब मिलेंगे हम आपके साथ में मंडे को। अच्छा मंडे तक तुम्हें क्या करना है? मंडे तक अक्षांश देशांतर रेखाओं से संबंधित पब्लिक सर्विस कमीशन के जितने भी क्वेश्चंस हैं वो सारे आप सॉल्व कर लेना।
संडे को एक काम करता हूँ, ऐप पर मैं आपके प्रश्नावली डाल दूंगा, उस प्रश्नावली को आप अटेंड कर लेना, तो उससे आपका इवैल्यूएशन भी हो जाएगा कि कितने आप क्वेश्चन कर पा रहे हो मात्र छठी की इन कॉन्सेप्ट्स को पढ़ने के बाद में। धन्यवाद।